नमस्कार, जय CLC. मैं समर चौधरी और आज मेरे साथ सुनील सर हैं।
जी सर,
तो सर सबसे पहले Tecno 24 एस्पिरेंट्स का welcome to the video solution.
बिल्कुल,
और एक बहुत अच्छा एग्जाम अपन ने पाँच नवंबर को कंडक्ट करा है सात स्टेट में, जिसमें अपने को पेरेंट्स और बच्चों का एक बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला, तो बहुत शानदार, बिल्कुल सर।
बहुत शानदार।
तो और आप क्या कहना चाहोगे सर?
समर सर, सबसे मेन चीज़ है कि पहली बार इतना बड़ा एग्जाम कंडक्ट हुआ, सेवन स्टेट में कंडक्ट हुआ, one lakh thirty eight thousand plus students इसके एस्पायरेंट्स बने, इसके भागीदार बने।
बिल्कुल सर, बिल्कुल sir, बिल्कुल सर।
और मैं धन्यवाद देना चाहूँगा उन सभी पेरेंट्स का जो अपने बच्चे को एक स्वर्णिम भविष्य की ओर आगे ले जाने के लिए इस पहले कदम के भागीदार बने हैं। तो जितनी सोच बड़ी होगी उतने ही आपके बच्चे के पंख भी फैलते जाएंगे, उतना ही बड़ा उसका मुकाम भी हासिल होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम धन्यवाद देना चाहेंगे उन सभी Tecno 24 एस्पायरेंट्स का, उन सभी पेरेंट्स का जिन्होंने CLC के ऊपर विश्वास किया और बिल्कुल Tecno 24 के लिए रजिस्टर करवाया।
और अपने बच्चे को रजिस्टर कराया Tecno 24 के लिए।
प्रतिभाओं को तलाश कर तराशने के इस महाअभियान में जो क्लास फिफ्थ से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट के लिए कंडक्ट करवाया गया, उन सभी स्टूडेंट को CLC की तरफ से पहले से ही कॉन्ग्रेचुलेशन और जल्द ही उनका रिजल्ट भी डिक्लेयर होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता दूं इस वीडियो सॉल्यूशन में आपको क्या-क्या मिलने वाला है। आपका जो भी पेपर रहा, उसके जो भी कंटेंट थे, जो भी सब्जेक्ट थे, उसका complete depth wise video solution मिलेगा आपको। और इस पेपर की खास बात जो बच्चों के द्वारा हमें मालूम हुई वो बात थी कि टोटली एनसीईआरटी बेस्ड पेपर होना, एग्जाम ओरिएंटेड पेपर होना। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट सर जिन्होंने पहली बार ओएमआर को अप्रोच किया था, पहली बार ओएमआर बेस्ड पेपर दिया था, तो कहीं ना कहीं एक रास्ता और माइंड का जो एक्सपेंशन है इस चीज़ों को लेकर कि ओएमआर बेस्ड पेपर कैसे होते हैं और कॉम्पिटेटिव अप्रोच कैसी होती है।
बिल्कुल बिल्कुल सर। एक, एक कंपटीशन में आप एग्जाम कैसे देते हैं, सात स्टेट के बच्चों के साथ अपनी क्लास के एग्जाम दे रहे हैं कि बाईस नवंबर को रिजल्ट डिक्लेयर होगा, तो आपको ये पता लगेगा कि मैं सात स्टेट में मेरी क्लास में बच्चों में कहाँ खड़ा हूँ।
एग्जैक्टली, बिल्कुल, एग्जैक्टली, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो एक बच्चे के लिए बहुत अच्छा कॉन्फिडेंस रहेगा, एक अच्छा प्लेटफॉर्म अपन ने दिया है बच्चे को, तो बच्चे के लिए भी बहुत बेनिफिशियल रहेगा।
बिल्कुल,
प्लस आपको पता ही है कि एग्जाम के साथ में अपन एक डिटेल्ड वाइज अपन मार्कशीट प्रोवाइड कराएंगे, उस बच्चे को पता लगेगा कि इस इस टॉपिक से मेरे सवाल आए थे, कौन सा टॉपिक मेरा कमज़ोर है, कौन सा मेरा स्ट्रॉन्ग है, कि जब मेरे, मेरी क्लास का जब मेरा एनुअल एग्जाम होगा या जो इलेवन ट्वेल्थ का बच्चा जब मेरा NEET का एग्जाम होगा या JEE का एग्जाम होगा, तो मुझे कौन से टॉपिक्स पर और ध्यान देना है, मेन फोकस कौन और किस टॉपिक पे करना है।
हम्म, एग्जैक्टली, हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, जब मेन फोकस कौन से टॉपिक पे है। और सबसे खास बात ये भी रही कि बच्चों ने जो सिलेबस पढ़ा था ना अपने स्कूल में, उसी के ऊपर बेस्ड ये पेपर कंडक्ट करवाया गया। अभी जो रिमेनिंग सिलेबस है उससे कोई भी सिंगल क्वेश्चन भी नहीं होना, ये बच्चे के अंदर फिर से एक कॉन्फिडेंस के लेवल को अराइज करता है।
बिल्कुल सर।
तो रिजल्ट डिक्लेरेशन डेट के बारे में और जो आंसर की अपलोड हुई, आज ये वीडियो सॉल्यूशन हो रहा है, एक बार मैं फिर से चाहूँगा कि इनकी डेट्स क्या-क्या रहेंगी सर।
अपन ने पाँच नवंबर शाम पाँच बजे Tecno 24 की आंसर की अपनी वेबसाइट पे अपलोड कर दी थी।
जी
आज 8 नवंबर रात को 8 बजे कंप्लीट पेपर का solution in English and Hindi medium separately अपन अपने CLC Sikar के यूट्यूब चैनल पे अपलोड करने जा रहे हैं।
दोनों मीडियम बिल्कुल।
और उसके बाद 22 नवंबर को अपन Tecno 24 का 5 बजे रिजल्ट डिक्लेयर करने वाले हैं, मेगा अनाउंसमेंट हो जाएगा।
मेगा मेगा अनाउंसमेंट होने जा रहा है। आपने क्या जीता है, क्या कैश जीता है, क्या स्कॉलरशिप आपको मिलने वाली है, इस सब का अनाउंसमेंट मैं कहना चाहूंगा एक कुबेर का खजाना है जो 22 तारीख को खोला जाएगा और आपने उसमें क्या-क्या भागीदारी निभाई है वो सब कुछ।
बिल्कुल सर, और आपने बिल्कुल sir. So all the best for your result.
All the best.
Thank you. जय CLC.
Hello, myself Kuldeep Rathod, Team Mathematics CLC Sikar. So student, we are going to solve Techno 2024 paper for class 9th and math section. So first question is the product of two two digit numbers is 2160 and their HCF is 12. HCF is the common factor of these two numbers. So we can say that first number is A equal to 12x and second number B equals to 12y. Here x and y are co-prime. There is no common factor for x and y. If there is common factor, then HCF will change. So now their product 12x into 12y is equals to 2160. So x into y is equals to 2160 upon 12 into 12. So it is x into y is equals to 15. Now we have choices for x and y is either 1 or 15 or 3 or 5. If we take x equal to 1 and y equal to 15, then b is 12 into 15, that is not a two digit number. So this case is cancelled. So now 3 and 5, for 3 x equal to 3, then a is 12 into 3, that is 36, and b is equals to 12 into 5, that is 60. This satisfies our condition, that is two two digit number, 36 and 60 are two digit number. Now sum of these numbers, that is 36 plus 60, which will 96. Our answer is 96. The first question complete. Now second question, root of m equal to 3n. Now we have to find out that m upon n square. So we can see here n square, we have, we can square both side. So root m square is equals to 3n square, m equal to 3n square. Now divide by n square both side, n upon n square equal to 3. Our answer is 3, sorry 3 not 3 square is 9. So our answer is 9, that is 9 by 1. The correct option is second.
Now question number 3, x equal to 2 plus root 3. Now we have to find out that value of x cube plus 1 by x cube. So first of all we can calculate the value of 1 by x is equals to 1 upon 2 plus root 3. For simplifying this 2 plus root 3, 1 upon 2 plus root 3, we have to rationalize the denominator. So we have to multiply it by the rationalizing coefficient, that is 2 minus root 3. 2 minus root 3, 2 plus root 3 will become 1 and 2 minus root 3 numerator. 1 by x equal to 2 minus root 3 upon 1, that is. Now we have to calculate a quantity that is x plus 1 by x, that is 2 plus root 3, 2 minus root 3 is equals to 4 by a plus b whole cube equal to a cube plus b cube plus two sorry 3ab into a plus b. Now replace a with x and b with 1 by x. We get x plus 1 by x cube equal to x cube plus 1 by x cube, that is the required quantity, and 3 into x into 1 by x, that will become 1 and x plus 1 by x. Now we have value of x plus 1 by x, that is 4. So 4 cube equal to x cube plus 1 by x cube plus 3 into में 4. 4 cube is 64 and that is 3 into 12, 3 into 4, 12 minus 12 equal to x cube plus 1 by x cube. So our answer is 52. 52 is the option number 1. Now next question is question number 4. The common quantity must be added to each term. You have to add a square b square. Let's say x will be the common quantity. A square plus x and b square plus x. Now it will become a upon b. We have to add a quantity in a, a square and b square. So ratio of a square b square will become a ratio b. Now cross multiply this, a square into में b plus x into b equal to b square into a plus a into x. Now transfer bx to this side. So ax minus bx and b square into a to this side, a square b minus b square a. Now take common ab, a minus b, and after taking x as common factor, a minus b is other factor. A minus b, a minus b will be cancelled out, a minus b, a minus b is cancelled out. So x is a b. So we have to add AB as the common quantity to become a square b square to a ratio b. So option number 1 is correct.
Now list 2 shows the degree of polynomial given in the list 1. List 1 gives the polynomial and list 2 their degrees. So here first polynomial is 2y power 8. This is the highest degree term, highest power term, y power 8. So degree is the 8. The first P will match with Q, means 4. P will match with 4. Second or third may be correct option. 2. 2 is the 0 degree polynomial. So 2 Q match with 3. Q match with 3. And 5x minus root 5, तो ये linear. So x degree will be 1. And last but x square, so degree is 2. The first option number 2 is the correct answer. Now proceed to question number 4. The following are the steps involved in finding the value of a power 4 plus 1 by a power 4 when a plus 1 by a equal to 1. So a plus 1 by a, we have to square first, then power proceed for power 4, a plus 1 by a square. So this is the first step. Now after squaring we get a square plus 1 by a square plus 2 equal to 1. So this is the second step. After that we have to square for this a square plus 1 by a square whole square. So third step is this. Now this is the fourth step and last. So C, first is C, second is A, third is D, fourth is B and fifth is E. C A D B E. So first answer is correct. Now question number 7, find the value of m if distance between these two points is 13. We know that the distance formula is root over x2 minus x1 square plus y2 minus y1 square. It is the distance between these two points A and B. Let's say this is A or this is B. Now distance given is 13. So x2, x2 or y2 and x1 and y1. So x2 minus y x1 8 minus minus 4 square plus y2 minus y1 and minus 7 minus m square. 13 square equal to, you have to square both sides, 8 plus 4 means 12 square plus minus 7 minus m, that is m plus 7 whole square. If we transfer 12 square this to this side, 13 square minus 12 square will become 5 square. 5 square equal to m plus 7 square. So m plus 7 is either 5 or minus 5. So m will be minus 2 or minus 12. So our answer is minus 2 minus 12, that is option number 2.
Now next question is question number 8. The centroid of triangle whose vertices. So formula of the center is x1 plus x2 plus x3 divided by 3 and y1 plus y2 plus y3 divided by 3. Now these are the x1 y1, x2 y2 and x3 y3. Now just put these values in this formula, we get the coordinates of centroid. 2 plus 4 minus 3 divided by 3 comma minus 3 plus 2 minus 2 divided by 3. So here 6 minus 3 will be 3, 3 upon 3 is 1. So co-, coordinate of the centroid is 1 comma minus 2 plus 2 cancel, minus 3 upon 3, that is minus 1. The coordinate of the centroid is 1 comma minus 1. Option 2 is the correct answer. Now next question is the end point of the longest chord. Longest chord means of the circle is diameter. So diameter is the longest chord and end points, so end points of the diameter, this point and this point, minus 4 comma 2 and minus 6 comma minus 8. We know that the center, center is the midpoint of the diameter. For midpoint we have to calculate. So x1 plus x2, this is the formula for midpoint, y1 plus y2 by 2. x1 plus x2 means minus 4 minus 6 minus 10 upon 2, and y1 plus y2, 2 minus 8 means minus 6 by 2. So our coordinate of the center of the circle is minus 5 comma minus 3. So minus 5 comma minus 3 is in the option 4. Now question number 10. Find the value of k if points, these 3 points are collinear. If points are collinear, then area of the triangle formed by these points is must be 0. So delta must be, delta must be 0. Now formula of the delta is 1 by 2 x1 y1 x2 y2 x3 y3 and last x1 y1, that is equals to 0. Here first point is x1 y1, second is x2 y2, third is x3 y3. Now put these values in this formula, 1 by 2 is multiplied with 0, that will become 0. x1 that is 10 and now 14 y1, x2 is minus 3 and y1 y2 is 3, x3 k minus 8 10 and 14.
Now multiply 10 and 3, that is 30, minus 3 and minus 8, that is 24, and k and 14 is 14k. Now minus 3 into में 14 and minus 42, and k and 3 is 3k, and 10 and minus 8, it is minus 80 is equals to 0. 24, sorry, 14 minus 3, that is 11k, and 30 24, that is 54, minus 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 plus, so that is 122 is equals to 0. So 11k plus 176 is equals to 0. That will become, after dividing 11 by 11, k plus 16 is equals to 0. So value of k is minus 16. So our answer is option number 4th. Now question number 11, which of the following graph is shown for y equal to 3x plus 2? Just by calculating 2 points on this line, we can say that this graph is belongs to y equal to 3x minus 2. For first point, put x equals to 0, so we get y equal to minus 2. So point is 0 comma minus 2. This point is on negative y-axis. Now put y equal to 0, so we get x equal to 2 by 3. So point is 2 by 3 comma 0. Point is on positive x-axis. So just find a line which intersect negative y-axis and positive x-axis. Negative y-axis and positive x-axis. That is option number 4. Option 4th is a correct answer. Now question number 12, find the value of z. Z. First equation is 4x plus 5y plus 9z equal to 36. For z we have to remove x and y. So let's check if there is common multiple of x or y. Here 3 is the common factor, so just divide by 3. So we get a 2x after dividing second by 3. Divide by 3. So 2x plus 5y by 2 plus 11 by 3z equal to 49 by 3. Now multiply this by 2. So we get 4x plus 5y plus 22 by 3z plus sorry equal to 49 into 2 upon में 3. Now This is the equation number 1 and this is the equation number 2. By subtracting 1 minus 2, by subtracting 2 from 1, 4x plus 5y, 4x plus 5y will be cancelled out. 9z minus 22z upon 3 is equals to 36 minus 49 into 2 upon 3. Here 9 into 3, 27 minus 22 means 5z upon 3. Here we have to take 2 as common, so 18 minus 49 by 3. 18 into 3, 54, 54 minus 49, that is 5, 5 by 3. So our equation will become 5z by 3 equal to 2 into 10 upon 3. 3 and 3 will be cancelled, 5 and 3, that is 5. 5 and 5 is cancelled. So value of z is 2. So option number 1 is the correct answer. Now proceed to question number 13. If 2a minus 3b equal to this, then what is the value of a minus b? We have to calculate just value of a and b by elimination method. So here value of a is 1 plus 3b upon 2. Put this into this equation. 5 1 plus 3b upon 2 plus 2b equal to 50. Now multiply all equation by the number 2. So here 5 1 plus 3b plus 2b into 2 means 4b and 2 into 50, that is 100. 5 plus 3b means 5 plus 15b plus 4b equal to 100. 100 minus 5 is 95, 15 plus 4 is 19b equal to 95. 19 5, 19 to 95, that is 5. So value of b is 5. If b is 5, then a, a equal to 1 plus 3 into 5 divided by 2, that is 16 by 2. So a equal to 8. Now we have to calculate the value of a minus b. A minus b means 8 minus 5 is equals to 3. So option number 4 is the correct answer. Now solve the equation 4 into 2 power x minus 1, 3 power y minus 1. Just we can see 2 power 3 power. Here 2 power x, 3 power y. We have to be, make same 2 power x and 3 power y. So just multiply 2 with this 2 power x minus 1. It will become 2 into 2 power x and 3 with 3 power 3 minus 3 power y minus 1, that will become 3 into 3 power y equal to 17. Let's say 2 power x equal to a and 2 power y, sorry, 3 power y is equals to b. Now equation, these two equation will become 2a plus 3b equal to 17 and 3a minus 2b equal to 6. Now multiply this equation by 2 and this equation by 3 and add both. This will become 4a plus 6b and 9a minus 6b equal to 34 plus 18. 6b, 6b cancel, 9 and 4 is 13a is equals to 34 plus 18 means 52. So a equal to 4. If a equal to 4, then b will be, b is 2 into 4 plus 3b equal to 17. 8, 17, 17 minus 8 means 9b, 3b equal to 9, so b equal to 3. So 2 power x equal to a, that is 4, and 3 power y equal to b, that is 3. So here x equal to 2 and y equal to 1. So answer is 2 comma 1, that option number 1 is correct. Question number 15, the square root is, so we have to find out the square root of this number. First, in all option there is no denominator, so we have to remove the denom-, denominator from this number also. The root 3 minus root 2 upon root 3 plus root 2. Now multiply root 3 plus root 2 by the rationalizing factor, that is root 3 minus root 2, root 3 minus root 2. So in numerator this is the square of root 3 minus root 2, and in denominator we can use a plus b and a minus b equal to a square minus b square, that is 3 minus 2 will become 1, so root 3 minus root 2. This is the final number. We have to find out the square root of this number. For calculating the square root, we have to just remove the square. We get root 3 minus root 2 as the square root of this number. So option number second is correct. Now question number 16, 0.42 into 100 power k equal to 42. 40.42 we can write this as 42 by 100 into 100 power k is equals to 42. 42, 42 cancel. So 100 power k is equals to 100. So k is equals to 1, because 100 power 1 equal to 100. So k equal to 1. So option number third is the correct answer. Now question number 17. If 3 power x plus y equal to 81, now we can see that 381 is the 3 power 4. So by comparing both sides we get x plus y is 4. Now in this equation, second equation, 81 power x minus y, that is equals to 3 power 4 into x minus y equal to 3 power 1. 3 power 1 is also 3. So by comparing these two equation, base is same, so power must be same. So we can say x minus y into 4 equal to 1. After dividing by 4, we get x minus y equal to 4. Then find the value of x. x. So we can add these two equation, y will be removed. So x plus y plus x minus y is equals to 4 plus 1 by 4. Y and y is cancelled, so 2x equal to 17 by 4. So x equals to x equal to 17 by 8. 17 by 8 is the third option. Now question number 18, class size, class size of 10 to 20. So class size is the upper limit minus lower limit. So upper limit minus lower limit. Here upper limit is 20 and lower limit is 10. So class size is 10. Option number fourth. Now question number 19, the range of the observation is 23. So range is 23. Find the least possible value of x. We can say that range is always the difference of highest observation and least observation. So 35, let's say 35 is the highest observation. So 35 is the highest observation and x is the lowest observation. 35 minus x is equals to 23. So x equal to 35 minus 23, that is equals to 12. So x is equals to 12. So lowest least possible value of the x is the 12. Answer is 12. Now question number 20, mean of the following data. Mean of the following data, there is a formula for mean, that is sigma xi fi upon sigma fi. Now we have fi, that is 5 7 3 4 8. So sigma fi, that is 5 plus 7 plus 3 plus 4 plus 8. It is 5 7 12 12 3 15 15 or 12 27. So sigma fi is 27. Now we have to calculate the xi fi. Class is the xi and frequency is the fi. So xi fi, that is multiply of these two, 15 into 5, that is 75, 20 into 7, that is 140, 25 into 3, that is 75, 35 into 4 120, and 35 into 8, that is 280. Now add these all four, uh, all five, sigma xi fi.
75, 75, 150, 150 or 140, 290. So 290 and 400 means 690. Now mean, mean is the 690 sigma xi fi and sigma fi, that is 27. Now divide by 3 because it is not divisible by 5, 9 or 27. So divide by 3, that it will give 230 upon 9 and 9, 9 2 is 18, 5 0, 9 5 is 45, 9 5 is 45, 45 and so on. Option number second is the correct answer. So mean of this observation frequency distribution is 25.55. Now question number 21, LCM of these two numbers. Here we can say that x highest power is x power 5, y square, y square, so y square, and z is not there, so z cube. Now for constants, 18, 18 means 2 into 3 square and 45 means 3 square into 5. So highest power of 2 is 2 power 1 and highest power of 3 is 3 power 2 and 5 is 5 power 1. 5 into 2 is 10 and 3 square is 9. So 9 into 10, 90. So 90 x power 5 y square z cube. So that option number third is the correct answer. Now 22, square root of this number 1296. We have to factorize this by prime factorization 1296. Here we can say that it is divided divisible by 4 because 96 is the last two digit, that is divisible by 4. So we directly divide it by 4. So 3 and 2 and 4. Now 24 is also divisible by 4. Now again divide it by 4, 4, 81, and 81 is also the square. So 1296 can be written as 4 square into 81. 81 is 9 square and b power 4. So square root is 4 into 9 and b power 4 b square. 9 into 4 is 36 and b square is also there. So 36 into b square, that is option number 4. Now question number 23, factors of 27a square minus 9a is factors. Here we can say a and 9 is also common. So 9a is the common. After that co-, taking common 9a, there is only 3 and a is there. So 3 and a here only 1. So 9a into 3a minus 1, option number second.
24, square root of this number 81, square root of 81 is 9, b square means b, a power 4 in a square, and 36 means 3 6, x square x y cube, it is divided by 3, so 3 a square into b. Now 3 2 is 6, 2 x y cube. So our answer is 3a square b 2x y cube. Second option the correct answer. Now question number 25, square root of this number a square x square minus 2ax, a square x square, we can write it as ax square minus 2 into ax and 1 is as 1 square, and multiply it can be, we can clearly see it is ax minus 1 whole square. So square root of this number is ax minus 1. Thank you very much.
Hello friends, I am Nilesh Pilania, Math faculty, CLC Sikar. Now we are discussing our video solution of CLC Tecno 24 subject Math. Now we are on 26th number question related to as a coding decoding. If in a certain code, uh, describe in a certain code, describe is coded as F C J S D T F E. Then how we will code? We make E plus 1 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 and plus 1, means, uh, all the letters of the given word make the series of the plus 1. We same pattern as used in the consider R S E F D E I J S T N O O P C D. Then our answer is F S F E Z T O P D. Option number first is a right answer. Okay dear. Now next question. A and B are the brothers. A and B are the brothers. C is the father of A. C is the father of A. D is the father of C. D is the father of C. E is the son of B. E is the son of B. Then how is D related to E? D related to E. E father, father's father, grandfather, grandfather's father, great grandfather. Okay, option number third is the right answer. There are the six member A, B, C, D, E and F in a family. There are the two marriage couple in the family. The member of the family are the lawyers, teachers, vendor, engineer, accountant and the doctors. Seller D is married to lady. Seller Seller D is married with lady teacher. Then profession is teacher and gender female, then male. Okay. The doctor married to the lawyer. Doctor married with lawyer. Accountant F is the son of B. Accountant F is the son of accountant F is the son of B and brother of E and brother of E. Lawyer C is the daughter-in-law of lawyer C. Lawyer C is the daughter-in-law of A. Then we know that there are we have the only two couples, first one this and next there. Means C is the daughter-in-law of A, means A is here and daughter is the son of the seller and the wife of the do doctor is C, who is lawyer. Okay. E is the unmarried engineer. A is the grandmother of A. A is the grandmother of A. Uh, sorry, F. Then F is here, that is accountant, and we know that account F is the son of B, means B is here and E is their engineer. Okay, then family tree is completed. Now how is E related to F? E related to F. We know that E is the sibling of F, either brother or sister. Option number second and third, option number fourth is the right answer. Option number fourth is the right answer. Study the three different portion of the cube given below and answer what number comes opposite to 2. Opposite to 2 means 6 and 3, 6 and 3 common, 2 opposite to 5. Option number second is the right answer. In the question, four letter pair are the given. Any three out of four are alike in a some way, so they form of the group which is one of that does not belong the group. Crow, bat, pigeon and parrot, except bat. Oh, sorry, bat is the, all these are the birds and bat is the mammal. Option number second is the right answer. In the question below are given statement followed by the conclusion. You have the taken given statement to be the truly even if there seems to be the variance with commonly known facts. Read the conclusion logically follows from the given statement disregarding commonly known facts. Given answer. All baskets are poles and some poles are lamp. Some poles are lamp and all lamps are rod. First is that some lamps are basket, some lamps are basket, basket and lamps have no relation. Some rods are pole, some rods are pole, and some lamps are pole, some lamps are also pole. Option number second and third is a right. Option number second and third. Option number third is a right. Second and third, second and third. Okay.
Same question, all, all goats are parrot, all goats are parrot and all goats are crows. All parrots are crow, all parrots are crow. No, all parrots are not crow. All goats are crow, all goats are crows. Some crows are goats, some crows are goat, and some parrots are goats, some parrots are also goat. Option number second, third and fourth are logically fact. Second, third and fourth. Option number second is a second, third and fourth. Okay. In the row of 21 girls, when Monica moved four place towards the right, Monica is here, four places, 1, 2, 3 and 4. Monica is now here. Then she becomes 12th from the left. Then she becomes 12th from the left. This one person 12th, 11th, 10th, 9th, 8th. Means 8th is the earlier portion from the left. What is his first portion from the right end of the row? Right end the row पूछा है. Then 8 plus x minus 1, left plus right minus 1 equals to total equals to 21. Then x equals to 21 minus 7 equals to 14th. 14th means option number second is a right answer. Okay. Next, in a row of children, Neeta ranks 15th from the left end. Neeta is 15th from the left end. Okay, dear. Uh, if she slides forward 4 places towards right, 4 places, 1, 2, 3 and 4 means Neeta is here. She becomes 8 from the right, then she becomes 8th from the right, from the right end. How many children are there in the row? Means 15 is here, 3 are the between them and 8 are there. 11, 11 on 15, 26. 26 means option number second is a right answer. Next, A, B, C, D, E are sitting in on bench. Among them, A is sitting next to B. A is sitting next to B and C is sitting next to D, but D is not the next of E. But D is not the next of E. Next means neighbor. As E is sitting on the left edge of the bench, E is sitting the left edge of the bench, matlab rest are on the right side of the E. Okay. C is second from the right. C is sitting second of the right. A is to the right of B. A is to the right of B. A is to the right of B and E. A is to the right of B and E. Okay. And but A and C are sitting together. But A and C are sitting together. Okay. Then what is the position of the A seat? We know that C is here.
First is that A and B are the neighbor, A and C are also neighbor, and C and D are the neighbor. When we consider that A is here, then we know that A and C are the neighbor, but A and B, how is the possible? Then we assume that D is here. Then D is here means A is here and B is here. Okay. That's what portion of the D A sits? A sits matlab between B and C. Option number first is a right. Eight friend P, Q, R, S, T, V, W and Y are sitting around the square table in a such way that four of them sits at the four corners of the square while four friends sit in the middle of the each of the four sides. Firstly, we make the square table. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Those who are sitting at the four corner of the faces center and while those who are sitting in the middle on facing outside. जो outside में है, जो middle में बैठे हैं वो outside में face करके बैठे हैं, जो corners पे हैं they are sitting facing towards a center. Okay, S is third to the right of P, P facing towards center. P facing towards center means P is here, then first, second, third, S is here. P is facing towards center. Y does not sit, sit next to P or Y. Y does not sit P or S. T sits third to the right of R. T sits third right of R. T sits third right of R. Okay. T sits third right. R is not in the middle of the any of the side. R is not on the middle, matlab corner pe. Okay. Middle of the side. And R is not next to Y. R is not next of Y. Only one person sits between P and V. Only one person sitting between P and V. Okay. R is uh, Q does not sit next to V. Q does not sit next to V. Okay, dear. Then we assume that for the portion of the Y, Y is not here, Y is not here, Y is not here, Y is not here. Then we have the two possibilities for Y, this one and this one. We consider that Y is here. When Y is here, we know that P and V have the only one person between them. Then this is not possible. Then V is here. Okay. <coughs> Then we know that R is on the corner. Then we have the only one person for the R. Then R is here. And R is third right of T. Sorry, T is third right of R. Then first right, second right, and T is here. Q is not here. Then Q is here. And next one, which one is the remainder? W. Okay, our question is ready. Which of the following is the true about Y? Which is the following true about Y? T does not sit next to Y. T does not sit next of Y, but is the next of Y. Next, Y sit in the middle of the one of the side. Y sits in the middle of the one of the side. No, this one is not a true. R sits second to the left of Y. R sits second left of Y. Option number third is a right.
Next question also related from the same pattern. Who among the following sits 4 to the left of V? Left of V. 1, 2, 3, 4th. मतलब Y. Among the fourth Y. Option number first is a right answer. Next, Janki walked 2 kilometer from her house towards north. From there she took a right to turn and walk a 1 kilometer. Then she again took a right turn and walk a distance of 2 kilometer. In which direction she is going? South. Option number third is the right answer. Rakesh moved 20 meter in the east, after that 10 meter in the south, after that 35 in the west, then 5 meter in the north, after that walk 15 meter in the east, 15 meter, 20 and next 15 means there this one is the 15. Okay, now in which direction is the end point from the starting point? From the starting point. From the starting point means south. Option number third is a right answer. A man walked 15 kilometer in the east direction and the turn left and walk a 5 kilometer. Now he turns right and walk a distance of 5 kilometer. How far and in which direction is he from the starting point? The direction, I think this one, and north and east, and in option north and east, but we calculate the distance also. 15, ये वाला distance calculate, then how is the possible? Then we make the right angle triangle, okay, and use the Pythagoras theorem. This one is the 5, 15 and 5, 20, 20 square 400 plus 525 square root, and option is not in there. Then we choose the option number fourth. Okay, thank you.
Students class 9 Tecno exam के फिजिक्स सेक्शन की बात करें, myself Narendra Kumar, team physics CLC Sikar. Question 41, the area of velocity time graph. Area of velocity time graph describes displacement. So very simple question, correct answer will be 2. Let's move to the next question 42. A stone is dropped from the top of a tower. Velocity after falling 500 meter. So it will be solved by third equation of motion. It will be v square equal to u square plus 2as. Final v we have to calculate velocity when it will hit the ground. Initial velocity stone is dropped, so it will be 0 plus 2. Acceleration will be equal to acceleration due to gravity, and that will be 10.
and distance traveled in vertical direction will be equal to height, and that will be 500. After solving it, we will get velocity v is equal to 100 meter per second. So when stone will hit the ground, it will hit with a velocity of 100 meter per second. So correct option will be 2, 100 meter per second. Next, question 43. Velocity time graph is given. We have to find displacement and acceleration during CD. So we have to move only part CD, means time 8 to 16 second. So displacement will be area of velocity time graph, and that we have to calculate this area. It will be equal to the displacement. This shape is triangular and area of triangle will be given by half of base into height. Base is 16 minus 8 means 8, and height is equal to 8. So it will be 64 by 2 means 32 meter. So displacement covered will be 32 meter. Next we have to find acceleration. 32 meter option is in option 1 and 4, means option 2 and option 3 are incorrect. Now in portion CD, velocity time graph is straight line and inclined to time axis, means uniform acceleration, but velocity is continuously decreasing, means uniform retardation. And in case of uniform retardation, means instantaneous retardation, average retardation, everything will be equal to, and that will be calculated by change in velocity upon time duration. So velocity at 16 second minus velocity at 8 second upon 16 minus 8. So at 16 second body is in rest, at 8 second it will be 8 upon 8. So by calculation it will be minus 1 meter per second square. So you just have to find the slope of velocity time graph from C to D, and it will be minus 1. So correct option will be 4. 32 meter displacement and minus 1 meter per second square will be acceleration. So correct option is 4. Let's move to the next question.
44. An object of mass 4 kg move with velocity 4 meter per second and we have to calculate momentum. Very simple. Momentum is defined as the product of mass and velocity of the object. Mass is given 4 kg and velocity is 4 meter per second. So it will be 16 kg meter per second. Means we just have to put the value to get our answer. So correct option is option number 3. Let's move to the next question. Question 45. A goalkeeper in the game of football pulls his hand backward after holding the ball. Suppose initially ball is ball of mass m is moving with velocity v, and after keeping the ball, finally ball will come into rest when goalkeeper will catch it. So will mass into velocity means initial momentum is P and final momentum is 0. So change in momentum will be equal to 0 minus P. Now there will be two situation. One, suppose goalkeeper will catch the ball and make sure that their hands will no not move in the direction of ball, then time duration will be very small. But by pulling the hands backward, time duration will increase. Then by Newton's second law of motion, force applied will be equal to change in momentum upon time duration. So change in momentum is fixed, means a ball, football of mass m moving with velocity v is finally coming into rest, but time duration will change. So if we will pull hands backward, this means we are going to increase the time, we are going to increase the time duration, but momentum is again fixed. So ultimate we are reducing the force, means we are reducing the rate of change of momentum, and rate of change of momentum decrease means force acting on his hands will decrease. So correct option will be 4. Decrease the rate of change of momentum. Let's move to the next question. Velocity time graph is given. We have to calculate frictional force. Force is defined as the mass into acceleration. And now we have to calculate acceleration. Acceleration, slope of velocity time graph will be equal to acceleration.
Slope of velocity time graph, and by calculating the slope we will find that finally velocity will be becomes 0. Initial velocity was minus 80, time finally 8 second minus initially 0. So mass calc given to us will be 50 gram. So let's convert it into kg. Into it will be minus 10. So by calculation we will get minus 0.5 Newton. Force will be negative. Negative sign indicates that force acts in the direction opposite to the motion. So correct option will be option number 1. Let's move to the next question. Which of the following statement is incorrect? So anode means the electrode which is connected to the positive terminal of battery is known as anode and connected to the negative terminal is known as cathode. So option 1 is correct. Pure water is poor conductor of electricity, again correct. Third, electrolysis is used to refine impure metals, it's correct. Ions have only a positive charge, it is incorrect. Ions have positive charge as well as negative charge. So incorrect option will be 4. Next, in the given figure, electrolyte, anode and cathode. In previous question we are talking about anode means electrode which is connected to the positive terminal of battery. Positive terminal means anode is A. Next, cathode, electrode connected to the negative terminal of battery means C, and no doubt B is electrolyte here. So we have to find electrolyte means B, anode means A and cathode means C. So correct sequence will be B, A, C, means option number 2. So again let's move to the next question 49. Here we have to apply Snell's law. Snell's law means mu 1 sin I equal to mu 2 sin R. Mu 1 means mu A into sin 30 degree equal to mu 2 into sin R. So angle of refraction will be this, it will also equal to 45 degree sin 45. Then mu A into sin 30 means 1 by 2 equal to mu B. Sin 45 means 1 by root 2. By solving it, we will get refractive index of medium B with respect to refractive index of, by solving we will get refractive index of B with respect to refractive index of A, and it will be equal to 1 by root 2. So correct option will be 2. So very easy, we have to just put the values in Snell's law. Next, a child is standing in front of a magic mirror. She find image of her head bigger. Bigger image in front of mirror means image is enlarged, and enlarged image is formed only by concave, means it will be formed by the concave mirror. Middle portion of the body is same size. Same size of image is formed by the plane mirror always and by concave mirror when object is at the center of curvature. But we have to choose only one, means this means it will be plane mirror, because concave mirror is used to form enlarged image of head. So middle one, it will be of plane, and smaller image of legs is formed by the convex mirror. So correct will be concave, plane and convex, because enlarged image is formed only by the concave mirror. So concave mirror is only in third option in the starting. Next, so there are only 41 to 50, 10 questions which belong to physics section, and we have solved all the questions carefully. I hope all of you have done them right.
Hello everyone. Today we discuss about, uh, Techno Solution Chemistry class 9. Question number 1 is latent heat of vaporization of water. The simple question, database question. आपसे पूछा है ओनली लेटेंट हीट क्या होगा वेपराइजेशन का, वो भी वाटर के लिए। डायरेक्ट एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है, 22.5 into ten to the power 5 joule per KG. Simple question. Next, when the solid melt its temperature. एक बात का ध्यान रखें, सॉलिड मेल्ट हो या मैं बोलूँ जब भी किसी, अ, कंपाउंड की फिजिकल स्टेट में चेंज होता है, फिजिकल स्टेट में चेंज होने वाली जो सिचुएशन है उस कंडीशन में टेम्परेचर की जो वैल्यू है वो हमेशा कांस्टेंट रहती है। जैसे आपने सुना होगा कि हम किसी वाटर को हम जब बॉईल कर रहे हैं तो बॉईल करेंगे बेटा 100 डिग्री सेल्सियस पे, और वो जब वाटर बॉईल होने के बाद वेपर में फॉर्म में कन्वर्ट होगा तो वो भी 100 डिग्री सेल्सियस पे, यानी कि यदि हम फिजिकल स्टेट में चेंज करने की बात करें तो वो टेम्परेचर सेम पे हो रखी है। और ये भी यही कह रहा है कि सॉलिड जब मेल्ट होता है, यानी कि सॉलिड को लिक्विड में जब चेंज कर रहे हैं तो फिजिकल स्टेट तो यहाँ भी चेंज हो रही है, और जब भी फिजिकल स्टेट में चेंज होगा टेम्परेचर क्या रहेगा बेटा, constant. What happened when a fixed amount of oxygen gas is taken in a cylinder and compressed at constant temperature? Constant temperature बोला एक तो ये कह रहा है एक सिलेंडर लेना है, ले लिया सिलेंडर, इस सिलेंडर में बेटा ऑक्सीजन गैस फिल करनी है। बोल रहा है कि बेटा इसमें क्या करना है आपको, कंप्रेस करना है, प्रेशर लगाना है इसके ऊपर। प्रेशर लगाने से क्या होगा, number of collisions of oxygen molecule at per unit area wall of the cylinder increases. मतलब कि पहले इतने बारे इतने सारे वॉल्यूम के अंदर ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल प्रेजेंट थे, लेकिन जब प्रेशर इंक्रीज करेंगे तो इनका जो वॉल्यूम है वो डिक्रीज होगा। वॉल्यूम के डिक्रीज होने से बेटा इन मॉलिक्यूल्स को जगह कम मिलेगी, स्पेस कम मिलेगा, तो क्या होगा बेटा, ये ज़्यादा कोलाइड करेंगे, आपस में टकराएंगे ज़्यादा, आपस में कोलिजन ज़्यादा करेंगे। तो पहला स्टेटमेंट तो उसका करेक्ट है, कोलिजन इंक्रीज होती है। Oxygen get converted into ozone, oxygen ozone में कन्वर्ट है प्रेशर लगाने से पॉसिबल नहीं है, गलत बात। Kinetic energy of the molecule of oxygen gas increase, बेटा काइनेटिक एनर्जी होती है three by two R T, और ये तभी इंक्रीज हो सकती है जब आप टेम्परेचर इंक्रीज करो। लेकिन क्वेश्चन में क्या बोला है, कांस्टेंट टेम्परेचर बोला है ना, कांस्टेंट टेम्परेचर बोला है, मतलब टेम्परेचर तो कांस्टेंट है, तो काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होने का तो कोई मतलब ही नहीं बनता, तो थर्ड भी नहीं आएगा। तो आंसर क्या आएगा फिर, ओनली वन। अब ओनली वन कहाँ पे प्रेजेंट है बेटा, fourth option. Which of the following are homogeneous? Direct learn करने का क्वेश्चन, होमोजीनस, आइस और air, both are example of homogeneous, option number third, first and four. Next question है how much water should be added. बेटा क्या बोला है, how much water should be added, मतलब सॉल्वेंट का हमको ऐड करना है। किसमें ऐड करना है कि 16 ml एसीटोन में ऐड करना है। क्यों करना है, इसकी कंसंट्रेशन को 48% करने के लिए। क्या होती है कंसंट्रेशन? कंसंट्रेशन मीन हमको जो क्वेश्चन में गिवन है 48% इक्वल टू होता है वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट। क्वेश्चन में वॉल्यूम के फॉर्मेट में दे रखा है तो वॉल्यूम लिखा है हमने, volume of solute upon volume of solution और मल्टीप्लाई होता है बेटा 100। 48 हमको गिवन है परसेंटेज, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट हमको गिवन है इसमें कितना कि सब 16 ml एसीटोन में ऐड करना है। वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन हमें नहीं पता कितना है, एक्स मान लिया, 100 एज इट इज है ही। इसको यदि हम सॉल्व करते हैं तो 16 इंटू फोर्टी एट अपॉन हंड्रेड, यानी कि सॉल्व करने पर बनेगा 33.33 ml।
लेकिन ये वॉल्यूम किसका है बेटा अभी? वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। हमें क्या निकालना है कि कितना वाटर ऐड करें। वाटर मीन हम कितना सॉल्वेंट ऐड करना चाह रहे हैं। सॉल्यूशन का टोटल हमको वॉल्यूम मालूम चल गया है and we know that solution is a mixture of solute and solvent. Solute amount 16 ml, solvent amount find करना है। Total volume of solution 33.33। If we want to find the volume of solvent, then we calculate it from volume of solution minus volume of solute. Solve करेंगे कितना बनेगा? 17.33 ml. It is the volume of solvent. Mean how much water of water should be added? Then answer is 17.33 ml. Next, two liquids. सबसे पहली बात टू लिक्विड्स मिक्सचर के अंदर है, बॉइलिंग पॉइंट से डिफरेंस करना है। हमें बोला है कि a mixture differ by their boiling point, तो कौन सा बेस्ट मेथड है दोनों को सेपरेट करने के लिए? तो दोनों को सेपरेट करने के लिए और खासतौर पे यदि बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस होता है तो उस कंडीशन में जो टेक्निक काम आती है वो कौन सी बेटा? डिस्टिलेशन। डायरेक्ट लर्न रखनी है। How fire can be put off? Fire can be put off, water throw कर दो, बुझ जाएगी। हाँ, फायर को पुट ऑफ कर सकते हैं, फायर एक्सटिंग्विशर की हेल्प से कर सकते हैं, सॉइल से कर सकते हैं। तो आंसर क्या आएगा फिर? All are correct. Which is not used as fire extinguisher, किसको हम फायर एक्सटिंग्विशर की तरह काम में नहीं ले सकते? क्या वाटर फायर एक्सटिंग्विशर की तरह काम आएगा? बिल्कुल आएगा। वाटर फायर एक्सटिंग्विशर की तरह काम आ सकता है, CO2 काम आ सकती है। लेकिन क्या हम ऑक्सीजन का यूज कर सकते हैं क्या फायर को एक्सटिंग्विश करने के लिए? नहीं, ऑक्सीजन बेटा फायर को बर्न करने में हेल्पफुल होती है। अब ये हेल्पफुल होती है तो इसको हम एज ए फायर एक्सटिंग्विशर तो यूज नहीं करेंगे। तो आंसर क्या आएगा बेटा? ओनली थर्ड। ओनली थर्ड कहाँ पे है? फोर्थ ऑप्शन में। Next, diesel cycle. In diesel cycle combustion takes place at, ध्यान रखो इस क्वेश्चन को कि डीजल साइकिल में जो कंबशन होता है बेटा वो कांस्टेंट प्रेशर पे होता है, याद रखने का क्वेश्चन है। Next, example of fossil fuel, ये भी सिंपल सा क्वेश्चन है बेटा। कोल, कोल को हम फॉसिल फ्यूल की कैटेगरी में डालते हैं। इतना ही हमारा सॉल्यूशन था, लास्ट क्वेश्चन यही था हमारा। उम्मीद है आपके लगभग लगभग सभी सब क्वेश्चन सही होंगे। थैंक यू, जय CLC.
हेलो स्टूडेंट्स, आज हम टेक्नो नाइन्थ क्लास का बायोलॉजी सब्जेक्ट का सॉल्यूशन कर रहे हैं। हमारा first question, chromosomes are made up of. Chromosomes किससे मिलके बने हुए हैं? डायरेक्ट क्वेश्चन है, आंसर क्या आ जाएगा हमारा? डीएनए एंड प्रोटीन। डीएनए और प्रोटीन से मिलके ये फॉर्मेशन होती है। Then next question, the flexibility of plasma membrane can be contributed to the presence of. किसकी वजह से यहाँ पे प्लाज्मा मेम्ब्रेन की फ्लेक्सिबिलिटी के लिए कौन कंट्रीब्यूट करता है? डायरेक्ट आंसर के लिए आ जाएगा, लिपिड से ये कंट्रीब्यूट करते हैं। Then next question, match the following columns. आपने इनको मैच करना है, फर्स्ट को सेकंड के साथ मैच करना है। अगर डायरेक्टली पता है, साइंटिस्ट के नेम बता रखी है और उसकी डिस्कवरी के साथ है। रॉबर्ट हुक सभी को ऑलमोस्ट पता होगा। रॉबर्ट हुक की डिस्कवरी के लिए बताते हैं किससे मैच करता है, उसे डायरेक्टली हम डिस्कवरी ऑफ द सेल से यहाँ पे मैच करेंगे।
Then second Schleiden and Schwann, direct question है फिर से, किससे यहाँ पे रिलेट करते हैं, सेल थ्योरी से रिलेट करते हैं। Then Robert Brown, Robert Brown की डिस्कवरी किससे मैच करेंगे यहाँ पे, न्यूक्लियस के साथ करेंगे। एक लास्ट ऑप्शन बचा परकिंजे, किससे इसे मैच करके चलेंगे हम, प्रोटोप्लाज्म के साथ। तो हम डायरेक्टली अगर मैचिंग करते हैं हमारा आंसर क्या निकल के आ रहा है यहाँ पे, ए का फोर्थ ऑप्शन डायरेक्ट है हमारे आंसर के लिए, सेकंड ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, आंसर आ जाएगा। Then next question, one bone is joined with another bone. एक बोन को ज्वाइन करते हैं अगर हम दूसरी बोन के साथ, तो वो कौन सा टिश्यू काम करता है यहाँ पे, टिश्यू कौन सा काम करता है यहाँ पे, लिगामेंट काम करेगा यहाँ पे तो फॉर्मेशन के लिए, क्योंकि अगर हम टेंडन के लिए करते हैं टेंडन का फॉर्मेशन तो होता नहीं है, तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे, लिगामेंट हमारा आंसर आएगा। Then next question, fat storing tissue in our body is called. अगर डायरेक्टली नेम पता है फैट स्टोरेज के लिए आ जाएगा, फैट स्टोरेज में कौन करेगा स्टोरिंग के लिए, यहाँ पे एडिपोज टिश्यू काम करता है। तो 65 का आंसर क्या नंबर क्या आ गया, second option. Next question, collenchyma are characterized by the presence of. हमने कोलेनकाइमा के लिए बताना है, जबकि हम अगर टिश्यूज याद हो तीन टाइप के करते हैं, पैरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, देन स्क्लेरेन्काइमा। तो यहाँ पे कोलेनकाइमा के लिए elongated cells with deposits of cellulose and pectin all over the wall, all over the wall के साथ नहीं कर सकते हम आंसर के लिए। Next, isodiametric cells with deposits of cellulose and pectin at the corners, isometric बोल दिया, नहीं हो सकता। Elongated cells with thickening at the corners, हमारा आंसर क्या आ जाएगा, थर्ड ऑप्शन हमारा आंसर बन रहा है। तो यहाँ से क्या आ गया, elongated cells with thickening at the corners. Now the next question is, pancreas is responsible for maintaining. Pancreas insulin release करेगा, वो आगे क्या मेंटेन करने का काम करता है यहाँ पे, ग्लूकोज के लेवल को मेंटेन करने का काम करेगा। तो आंसर क्या आएगा हमारा, थर्ड ऑप्शन हमारा आंसर आएगा। The next question, adolescents should be careful about what they eat because, वो क्या खाने के लिए यूज करते हैं सो एडोलेसेंट्स, वो क्या ध्यान रखेंगे, क्योंकि proper diet develops their brain. Proper diet है वो ब्रेन को डेवलप करती है, जबकि हमें ऑप्शंस में से चार में से एग्जैक्ट आंसर निकालना है। Second, proper diet is needed for the rapid growth taking place in their body, या तो ग्रोथ के लिए हो जाएगा। एडोलेसेंट्स फील हंग्री, ये तो डायरेक्टली हो ही नहीं सकता। Then fourth, taste buds are well developed in teenagers, ये भी कुछ नहीं है, ऐसा तो कुछ लिंक करके हमने करना नहीं है। तो हमारा आंसर क्या निकल के आ रहा है इसके अंदर से, हमारा आंसर निकल के आया देन सेकंड ऑप्शन हमारा आंसर आ रहा है यहाँ पे। Then next question, pollination refers to the, pollination क्या हो जाएगा, अगर आपने पॉलिनेशन की प्रोसेस के लिए करते हैं, एक पोलन ग्रेन है, पोलन ग्रेन की अटैचमेंट अगर बता के चलते हैं कौन से पार्ट के साथ यहाँ पे अटैचमेंट आ जाएगी, यहाँ पे अटैचमेंट के लिए बताते हैं पोलन ग्रेन डायरेक्टली अटैच किसके साथ करता है, यहाँ पे स्टिग्मा के साथ अटैच करता है। जबकि फर्स्ट ऑप्शन में सिर्फ डिफरेंस कहाँ पे था, स्टाइल, जबकि स्टाइल कौन सा पोर्शन होता है, ये पोर्शन स्टाइल है, यहाँ पे तो हो नहीं सकता।
तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन तो इसलिए गलत हो गया यहाँ से स्टाइल वाला। Then second option, transfer of pollen from anther to the stigma. Stigma part कौन सा आ जाएगा, इस पोर्शन को हम स्टिग्मा पोर्शन बोलते हैं। तो यही प्रोसेस चल रही है यहाँ पे। तो जब प्रोसेसिंग ये चल रही है, डायरेक्टली आंसर आ गया हमारा यहीं से, सेकंड ऑप्शन आ गया हमारा आंसर के लिए आ जाएगा। Then the next question is which of the following parts of a plant takes place in sexual reproduction? Sexual reproduction की प्रोसेस में कौन सा पार्ट वर्किंग कर रहा होता है इसके अंदर से? देखिए फ्लावर है, फ्लावर भी करेंगे हम, एंजियोस्पर्मिक प्लांट्स को बोलते हैं, डायरेक्टली वर्किंग करता है। देन सीड फर्टिलाइजेशन के बाद हम बता के चलते हैं, सीड फॉर्मेशन की प्रोसेस भी हो जाएगी। देन फ्रूट, ये भी पार्ट के लिए काम करता है। देन लास्ट पार्ट हमारे पास ब्रांच रह गया, ब्रांच का कोई रिलेशन नहीं चल रहा होता सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की प्रोसेस के साथ में। तो ऑप्शंस क्या निकले, first, second and third option. तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड किसमें दे रखा है हमें, सेकंड ऑप्शन में। तो हमारा आंसर क्या हो गया, सेकंड ऑप्शन। Thank you.
नमस्कार, मैं गोविंद गजानी CLC Sikar से। CLC द्वारा आयोजित टेक्नो 2024 जिसका एग्जाम 5 नवंबर 2023 को राजस्थान सहित 7 राज्यों के अंदर संपन्न हुआ, जिसमें ऑल ओवर इंडिया में पूरे भारतवर्ष में 300 से अधिक सेंटर और लाखों की तादाद में बच्चों ने एग्जाम बड़ी इंटरेस्ट के साथ में दिया। इस एग्जाम में क्लास 5, 6, 7, 8, 9, 10 और 11, 12 साइंस, साइंस स्ट्रीम के जो बच्चे हैं उन्होंने एग्जाम दिया। उस एग्जाम में क्लास नाइन्थ, क्लास नाइन्थ का जो आपका मैथमेटिकल का जो पोर्शन था, मैथ्स का जो पोर्शन था, उसका हम सॉल्यूशंस देखते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, दो अंकों की दो संख्याओं का गुणनफल कितना दिया हुआ है आपको, 2160। ठीक है, दो अंकों की दो संख्या है, उनका गुणनफल दिया हुआ है 2160। अब ये कह रहा है उनका मस, मस कितना दिया हुआ है आपको, 12 दिया हुआ है। दो अंकों की संख्या है, उनका आपको ल-, अ, जैसे गुणनफल कितना दी, गुण-, गुणनफल दिया हुआ है आपको, कितना दिया हुआ है आपको, आपको दिया हुआ है यहाँ पे 2160 और उनका क्या दिया हुआ है आपको, मस, मस कितना दिया हुआ है आपको, 12 दिया हुआ है। तो मतलब आपके पास दो संख्या है, एक पहली संख्या है, एक आपकी सेकंड संख्या है। ठीक है, हमने मान लिया कि दोनों संख्या है, एक, दोनों में मस है 12 है, मतलब दोनों में 12 तो एक गुणज मिलेगा ही मिलेगा, तो दोनों में हमने 12 लगा दिया। ठीक है, हमने क्या कर दिया, एक को x बोल दिया और एक को y बोल दिया। ठीक है, तो एक संख्या क्या हो गई, 12x हो गई, दूसरी संख्या क्या हो गई, 12y हो गई। अब ये कह रहे हैं इनका गुणनफल, इनका गुणनफल मतलब 12x इंटू बारह वाई कितना आ जाएगा, 2160। ठीक है, अब क्या करेंगे, यहाँ पे x into y, x into y क्या हो जाएगा, बारह, दो हजार एक सौ साठ बट्टे बारह इंटू बारह, बारह की टेबल से कैंसिल आउट हुआ 180 बार और 12 की टेबल से कैंसिल आउट हुआ 15 टाइम। ठीक है, अब x इंटू वाई कितना हो गया, 15 आ गया। तो हम यहाँ पे मान सकते हैं कि x इंटू वाई कितना आ गया 15। तो 15 के कॉम्बिनेशंस, 15 के कॉम्बिनेशंस क्या हो सकते हैं? एक तो कॉम्बिनेशन हो सकता है 15 और 1, दूसरा कॉम्बिनेशन क्या हो सकता है 5 और 3। ये दो कॉम्बिनेशन हो सकते हैं, इन दोनों में से कोई ना कोई एक आंसर होना चाहिए। देख लेते हैं हम, अगर मान लो हम 15 एंड 1 लगाते हैं, मतलब 12 इंटू 15 कितना हो जाएगा 180, और 12 इंटू 1 कितना हो जाएगा 12। इन दोनों को प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा 192। एक ही आंसर आ सकता है, लेकिन 192 हमारे चारों ऑप्शंस में से एक भी ऑप्शंस नहीं है। तो नेक्स्ट कॉम्बिनेशन बन सकता है 5 और 3। 12 को 5 से मल्टीप्लाई किया 60, 12 को 3 से मल्टीप्लाई किया 36, इनको प्लस किया कितना बन जाएगा 96। एक कॉम्बिनेशन ये भी बन सकता है, तो 96 96 हमें ऑप्शन दिया हुआ है, तो option number third will be correct answer. फिर हम नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है आपको, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है रूट एम बराबर तीन एन, और आपको क्या पूछना चाह रहा है, यहाँ पे पूछना चाह रहा है एम अपॉन एन स्क्वायर। तो रूट आपको क्या दिया हुआ है रूट एम बराबर थ्री एन। पहला काम क्या करते हैं, रूट हटाते हैं। रूट हटाने के लिए क्या करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड, तो एम बराबर क्या हो गया नौ एन स्क्वायर। पूछ क्या रहा है एम अपॉन एन स्क्वायर, तो एन स्क्वायर को क्या कर दो, डिवाइड में भेज दो, तो एम अपॉन, ये आपका m upon n square equals to कितना हो जाएगा नाइन अपॉन वन। तो नाइन अपॉन वन कौन सा ऑप्शन है, तो option number second will be correct answer. ठीक है, अब question number third, question number third के अंदर हमें क्या दिया हुआ है, x equal to two plus root three, x का मान दिया हुआ है दो प्लस रूट तीन, तीन दिया हुआ है। अब ये कह रहा है एक्स क्यूब प्लस एक बट्टे एक्स क्यूब निकालो। हमें पता है एक्स का अगर मान दिया हुआ है, एक्स का मान क्या दिया हुआ है दो प्लस रूट तीन, तो पहले क्या करेंगे हम एक बट्टे एक्स का मान निकालेंगे, कितना हो जाएगा एक बट्टे दो प्लस रूट तीन। हमारे क्वेश्चन में जो संख्या दी हुई है, संख्या में हर क्या है, अपरिमेय है, तो हम क्या करेंगे हरों का परिमेयीकरण करेंगे। तो इसको क्या करेंगे दो माइनस रूट तीन से गुणा करेंगे अंश और हर को। ठीक है, दो माइनस रूट तीन से गुणा करने पे ये संख्या क्या बन जाएगी दो माइनस रूट तीन। ठीक है, और बट्टे में क्या हो जाएगा दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा चार, और रूट तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा तीन, चार माइनस तीन कितना होता है एक। ठीक है, अब हम बात करते हैं एक्स क्यूब प्लस एक बट्टे एक्स क्यूब निकालना है, तो पहले हम एक्स प्लस एक बट्टे एक्स निकाल लेंगे। एक्स प्लस एक बट्टे एक्स कितना हो जाएगा दो प्लस रूट तीन प्लस दो माइनस रूट तीन, इनको प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा, इनको प्लस करने पे हमारे आ गया चार। अब यहाँ पे बोलना चाह रहा है एक्स क्यूब प्लस एक बटे एक्स क्यूब, अगर एक्स प्लस एक बटे एक्स का जो भी मान दिया हुआ है उसको हमने मान लो पी कंसिडर कर दिया, पी मान लिया, तो हमें पता है एक्स क्यूब प्लस एक बट्टे एक्स क्यूब, इसके लिए सूत्र बन जाएगा, क्या बन जाएगा, p cube minus three p, या फिर हम alpha sorry a plus b का एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर होल क्यूब का फॉर्मूला लगाएंगे तो भी आ जाएगा। तो p का क्यूब, p का मतलब फोर, फोर का cube minus three into four, four का क्यूब कितना होता है सिक्सटी फोर, थ्री इंटू फोर कितना होता है ट्वेल्व, सिक्सटी फोर में से ट्वेल्व माइनस किया क्या आ जाएगा फिफ्टी टू, तो fifty two will be correct answer, fifty two आपका फर्स्ट ऑप्शन है, तो फर्स्ट ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। यहाँ पे दिया हुआ a square ratio b square, अब इससे क्या लाना है हमें, ए स्क्वायर बट्टे बी स्क्वायर दिया हुआ है, ये कह रहा है इससे मुझे चाहिए क्या चाहिए, ए बट्टे बी चाहिए। इनमें क्या प्लस करना चाहिए, इनमें क्या प्लस करेंगे कि हमारा ये टर्म्स आ जाएगा। तो अब इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, सिंपल से अगर बात करते हैं तो दोनों में मान लो हमने x प्लस कर दिया, दोनों में x प्लस किया, x प्लस करने से क्रॉस मल्टीप्लाई वज्र गुणा करेंगे क्या हो जाएगा, a square b plus b x equals to a b square plus a x, ठीक है, ये आ जाएगा। अब क्या करेंगे दोनों, अब x b, हमें x का मान निकालना है तो x को एक साइड में पक्षांतरण करवा दिया, तो x यहाँ पे क्या आ जाएगा b minus a equals to a b square minus a square b, इन दोनों से क्या आ जाएगा ए बी कॉमन आ जाएगा और ब्रैकेट में आ जाएगा b minus a, b minus a दोनों साइड में कैंसिल आउट हो गया, तो x का मान क्या आ गया ए बी, तो ए बी आपका ऑप्शन है, option number first will be a correct answer. आपको दिया हुआ है बहुपद की घातें बताओ, ठीक है, बहुपद की घात, पहला जो बहुपद दिया हुआ है घात क्या दी हुई है आठ, आठ कौन सा ऑप्शन है, चौथा ऑप्शन दिया हुआ है, तो पहले के लिए चौथा ऑप्शन देखो थर्ड में सही है और आपका सेकंड सही है, ठीक है, तो थर्ड और सेकंड की बात करेंगे। अब देखो दूसरा बहुपद क्या दिया, अचर बहुपद दिया हुआ है, अचर बहुपद की घात क्या होती है जीरो होती है, तो अब जीरो कहां पे मिल रही है, जीरो मतलब option number third, so option number third कौन से में, सेकंड में, तो सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे बोल रहे हैं एक की घात चार प्लस एक बटे एक की घात चार का मान ज्ञात करने के लिए निम्नलिखित चरण दिए गए हैं। ए प्लस एक बटे ए बराबर आपको एक दिया हुआ है, तो दिए गए चरणों में प्रथम से अंतिम क्रम का व्यवस्थित करो। मतलब ए प्लस एक बटे ए का मान दिया हुआ है और यहाँ से एक की घात चार प्लस एक बटे एक की घात चार का मान ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं, सबसे पहले देखो क्या दिया हुआ है, ए प्लस एक बट्टे ए, इसका क्या करेंगे हम क्यूब कर, की पावर टू करेंगे, स्क्वायर करेंगे, उससे क्या हो जाएगा, इधर एक दिया हुआ एक का स्क्वायर। सबसे पहले तो सी आना चाहिए, तो सी कौन कौन से में है, सारों में ही है।
उसके बाद में इसका स्क्वायर करने के बाद में क्या आ जाएगा, ए स्क्वायर प्लस एक बटे ए स्क्वायर प्लस दो इंटू ए इंटू एक बटे ए, वहां से ए से ए कट जाएगा, दो बच जाएगा, बराबर क्या हो रह जाएगा एक, ये रहा। उसके बाद में ए आना चाहिए, यहां से ए स्क्वायर प्लस एक बटे ए स्क्वायर का मान आ गया कौन सा, माइनस एक, तो मतलब सी के बाद में ए आना चाहिए, तो सी के बाद में ए कौन से ऑप्शन में है, पहले ऑप्शन में ही है, बाकी किसी ऑप्शन में सी के बाद में ए नहीं दिया हुआ, तो आपका option number first will be correct answer. M का मान ज्ञात करो, जिसके लिए इन दोनों के मध्य की जो दूरी कितनी दी हुई है तेरह, मतलब एक बिंदु, दो बिंदु है, ये दो बिंदु हो गए, पहला बिंदु क्या दे दिया माइनस चार कॉमा एम, दूसरा बिंदु क्या दे दिया आठ कॉमा माइनस सात। ये कह रहे इन दोनों को हमने मिला दिया, इन दोनों को मिला दिया, इनके बीच की जो दूरी दी हुई है कितनी दी हुई है तेरह इकाई, ठीक है, इनके बीच की दूरी, इनके बीच की अगर दूरी दी हुई है तो हमें क्या लगाना पड़ेगा, इनके बीच में दूरी सूत्र लगाएंगे, तो दूरी सूत्र, दूरी सूत्र, तो हमें पता है दूरी सूत्र क्या होता है, रूट के अंदर, रूट के अंदर हो जाएगा x2 माइनस एक्स वन का whole square plus y2 minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ पे x2 मान लो ये हमारा x1 हो गया, y1 हो गया, x2 हो गया, y2 हो गया, तो आठ में से माइनस चार माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, आठ माइनस माइनस चार कितना हो जाएगा बारह, बारह का स्क्वायर। फिर क्या करेंगे, माइनस सात में से m माइनस करेंगे तो माइनस सात माइनस एम का होल स्क्वायर बराबर कितना आ गया तेरह। अब यहाँ पे क्या करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड कर देते हैं, तो ये रूट हट जाएगा, बारह का स्क्वायर कितना हो जाएगा एक सौ चौवालीस, यहाँ पे सात प्लस एम का होल स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा उनचास प्लस चौदह एम प्लस एम स्क्वायर बराबर कितना हो गया वन सिक्सटी नाइन, ठीक है। यहां से क्या करते हैं हम, यहां से हम ये पक्षांतरण कर देते हैं, एम स्क्वायर पड़ा है पड़ा रहने दो, चौदह एम पड़ा है चौदह एम पड़ा रहने दो, एक सौ चौवालीस और आपके फोर्टी नाइन दोनों को प्लस कर लेते हैं, दोनों को प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ तिरानवे, एक सौ तिरानवे को माइनस करेंगे, एक सौ तिरानवे में से माइनस करेंगे वन सिक्सटी नाइन, तो वन सिक्सटी नाइन माइनस करने पे हमारे कितना आ जाएगा चौबीस, चौबीस बराबर जीरो। अब क्या करेंगे, जो मध्य पद है मध्य पद को विभाजित करेंगे, दो संख्या ऐसी बताओ जिनको गुणा करने पे कितना आता है चौबीस और जोड़ने पे कितना आता है चौदह, तो क्या हो जाएगी बारह और दो, क्या हो जाएगा एम स्क्वायर प्लस बारह एम प्लस दो एम प्लस चौबीस बराबर जीरो। पहले दो और लास्ट दो में कॉमन लेंगे, पहले दो में क्या कॉमन आएगा एम, क्या रह जाएगा एम प्लस बारह, लास्ट दो में कॉमन लेंगे क्या आएगा दो, क्या रह जाएगा एम प्लस बारह बराबर जीरो, ठीक है। यहां से क्या आ जाएगा एम का मान एक तो माइनस दो आ जाएगा और एक माइनस बारह आ जाएगा, एम का मान माइनस दो और माइनस बारह, ऑप्शन नंबर सेकंड, तो ऑप्शन नंबर सेकंड सही रहेगा।
आपको बोला हुआ एक त्रिभुज है, ये आपका त्रिभुज हो गया, ये कह रहे त्रिभुज का जो केंद्रक, त्रिभुज में आपको दिया हुआ ए का मान कितना दो कॉमा माइनस तीन, बी का मान, बी का मान क्या दिया हुआ है चार कॉमा दो, और सी, सी का मान माइनस तीन कॉमा माइनस दो। ये कह रहे हैं हमने क्या कर दिया, इन तीनों आपके शीर्षों से हमने माध्यिकाएं खींच दी, तीनों शीर्षों से माध्यिकाएं आ गई, माध्यिकाएं आपके एक बिंदु पे आके प्रतिच्छेद करी, ये देखो ये बिंदु आ गया, इस बिंदु को त्रिभुज का वह बिंदु जिससे तीनों के तीनों माध्यिकाएं आके प्रतिच्छेद करती है, तीनों माध्यिकाएं गुजरती है, उस बिंदु को हम क्या बोलते हैं, केंद्रक बोलते हैं, उसे गुरुत्वीय केंद्र भी बोलते हैं। ये हमारे क्या हो गया, ये हमारे केंद्रक है, ठीक है। तो केंद्रक के निर्देशांक का सूत्र क्या होता है, x1 plus x2 plus x3 upon three, y1 plus y2 plus y3 upon three. तो x1 ये रहा, x2 ये रहा, दोनों को प्लस किया छह, प्लस x3 तीन हो जाएगा, तीन बटे तीन कितना हो जाएगा एक, इसका एक, और x, y one minus तीन, वाई टू दो कितना हो जाएगा माइनस एक, वाई थ्री कितना है माइनस दो, कितना हो जाएगा minus three, minus three upon three कितना हो जाएगा माइनस वन। तो वन कॉमा माइनस वन कौन सा ऑप्शन है, तो option number second will be correct answer. अब देखो आपको दिया हुआ है अगले क्वेश्चन के अंदर, अगले क्वेश्चन में सिंपल सा है आपका क्वेश्चन, उस क्वेश्चन में दिया हुआ है वृत्त की सबसे बड़ी जीवा की अंतिम बिंदु, ये आपका वृत्त हो गया, ठीक है, ये वृत्त की सबसे बड़ी जीवा, वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या हो सकती है हमारी, केंद्र को, केंद्र हो सकती है, सॉरी वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या होती है आपके, आपकी हो जाएगी व्यास, व्यास वृत्त की सबसे बड़ी जीवा होती है। ये कह रहा है कि उसके अंतिम आपके सिरे, ये दोनों सिरे हैं, एक ये हो गया और एक ये हो गया, ये कह रहे हैं अंतिम दोनों सिरे, एक कितना दिया हुआ है हमें, आपको दिया हुआ है माइनस चार कॉमा दो, दूसरा क्या दिया हुआ है माइनस छह कॉमा माइनस आठ, बीच में आपको बोल रहा है इसका केंद्र निकालो, तो केंद्र निकालना है तो केंद्र, केंद्र मतलब दोनों के दोनों आपके सिरे होंगे, व्यास के दोनों सिरे होंगे, उनका मध्य बिंदु होगा, और मध्य बिंदु के निर्देशांक का सूत्र क्या होता है x1 plus x two upon two, y one plus y two upon two, इन दोनों को प्लस करेंगे तो माइनस चार माइनस छह माइनस दस, माइनस दस बटे दो कितना हो जाएगा माइनस का पांच। Y का निर्देशांक निकालेंगे तो y one plus y two upon two, दो माइनस आठ कितना हो जाएगा माइनस का छह, माइनस का छह बटे दो कितना हो जाएगा माइनस का तीन, तो माइनस पांच कॉमा माइनस तीन कौन सा है, option number fourth will be correct answer. आपको दिया हुआ है के का वह मान ज्ञात करो जिसके लिए ये तीनों के तीनों क्या है, संरेखी है। संरेखी मतलब एक ही रेखा बना रहे हैं, एक ही रेखा बनाने के लिए हमारे पास क्या कंडीशंस हो सकती है, या तो इन तीनों की दूरी निकालेंगे और दूरी को बराबर जीरो, दूरी को जैसे A B plus A B B C और ए सी निकाल दिया तो A B plus B C equal to A C हो गया, या तो ये कंसेप्ट होगा। लेकिन जब हमें क्या एक आपको अचर दिया हुआ है, किसी का मान नहीं दिया हुआ है, तो हम उसको ज्ञात नहीं कर सकते, तो दूसरा कंडीशन हो जाती है, ये जो रेखा दी हुई है उस रेखा का हम क्षेत्रफल निकाल लेंगे। हमें पता है रेखा का क्षेत्रफल क्या होता है, जीरो होता है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र लगा के हम रेखा का क्षेत्रफल निकाल लेंगे। तो त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, एक बट्टे दो, क्या हो जाएगा एक्स वन ब्रैकेट के अंदर y two minus y three plus x two bracket के अंदर y three minus y one, x three y one minus y two equals to कितना हो जाएगा जीरो। ठीक है, तो यहाँ पे एक बट्टे दो, एक्स वन किसी को भी कंसिडर कर दो, ये मान लो हमारा एक्स वन हो गया तो कितना हो गया दस, y two minus y three, ये वाई टू हो गया, ये वाई थ्री हो गया, तो तीन में से माइनस का आठ माइनस करेंगे कितना हो जाएगा ग्यारह। एक्स टू, एक्स टू कितना हो गया आपका, एक्स टू हो गया हमारे पास माइनस का तीन, ठीक है, ठीक है, तो माइनस का तीन और y two minus y three, तो y three minus y one आपका कितना हो जाएगा माइनस का आठ माइनस का चौदह, कितना हो जाएगा माइनस का बाईस। फिर एक्स थ्री कितना हो गया के, और y one minus y two कितना हो जाएगा आपका ग्यारह बराबर जीरो। एक बट्टे दो है उसका पक्षांतरण करवा दिया, इन दोनों को गुणा किया एक सौ दस, आपका ये हो जाएगा आपका प्लस का छियासठ प्लस ग्यारह के बराबर जीरो। अब नेक्स्ट लाइन में अगर बात करेंगे तो नेक्स्ट लाइन के अंदर क्या हो जाएगा ग्यारह के बराबर माइनस का एक सौ छिहत्तर, यहां से के का मान के बराबर माइनस का एक सौ छिहत्तर बट्टे ग्यारह कितना आ जाएगा माइनस का सोलह। तो यहां से के का मान आ गया माइनस का सोलह, तो माइनस का सोलह क्या है आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ, आपका माइनस का सोलह आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ हो जाएगा। अब देखो क्वेश्चन नंबर आपका ग्यारह के अंदर ये कह रहे हैं y बराबर तीन एक्स माइनस दो, इसका ग्राफ कौन सा होगा, y बराबर तीन एक्स माइनस दो के लिए ग्राफ पूछ रहा है। अब देखो यहां पे बात करते हैं y बराबर तीन एक्स माइनस दो, अगर हमने x का मान जीरो किया, x का मान जीरो किया तो y का मान कितना हो जाएगा माइनस का दो, और x का मान जीरो करने पर x जीरो मतलब y निर्देशांक की बात करते हैं, ये y निर्देशांक है, ठीक है, y एक्सिस है, तो y एक्सिस में आपका एक, आपकी लाइन जहां पे कट कर रही है वो माइनस पे कट कर रही है क्या, नहीं, ये प्लस पे कट कर रही है, मतलब ये नहीं हो सकता। यहाँ पे बात करते हैं y एक्सिस, ये रहा y एक्सिस, यहाँ पे जहां पे भी कट कर रही है वहां पे माइनस है क्या, नहीं है, तो मूल बिंदु से प्रतिच्छेद कर रही है, मतलब ये भी नहीं होगा। तीसरा बात करते हैं ये रहा y एक्सिस, ये रहा, कहां पे प्रतिच्छेद कर रही है, ये भी आपका ऊपर की साइड में कट कर रही है, मतलब ये भी नहीं हो सकता। Y एक्सिस की बात करते हैं, ये रहा y एक्सिस, कहां पे प्रतिच्छेद कर रही है, नीचे के साइड में प्रतिच्छेद कर रही है, मतलब ये आपका option number fourth will be correct answer.
Z का मान ज्ञात करो जिसके लिए चार एक्स प्लस पांच वाई प्लस नौ जेड बराबर छत्तीस, छह एक्स प्लस पंद्रह बट्टे दो वाई प्लस ग्यारह जेड बराबर उनचास। अब यहाँ पे क्या आपको आपको दे दिए रैखिक समीकरण दी हुई है कि क्या तीन चरों की, तो तीन चरों की रैखिक समीकरण नॉर्मली हम जैसे मान लो यहाँ पे बात करते हैं, थोड़ा सा लॉजिक दिया हुआ है, ये दिया हुआ चार है, चार को क्या करेंगे तीन बट्टे दो से गुणा करेंगे, तीन बट्टे दो से गुणा करने पे छह आ गया, पांच को तीन बट्टे दो से गुणा करेंगे उससे कितना आ जाएगा आपका, तीन बट्टे दो से गुणा करने पे पंद्रह बट्टे दो हो जाएगा, मतलब ये दोनों के दोनों आपके क्या हो जाएंगे, विलोपित हो जाएंगे, एलिमिनेट हो जाएंगे। तो हमने क्या किया, समीकरण एक गुणा तीन बट्टे दो और समीकरण दो से घटाने पर, ठीक है, समीकरण दो क्या है हमारे पास, छह एक्स प्लस पंद्रह बट्टे दो वाई प्लस ग्यारह जेड बराबर फोर्टी नाइन, और पहली समीकरण को गुणा किया छह एक्स प्लस पंद्रह बट्टे दो वाई प्लस नौ को तीन बट्टे दो से गुणा किया तो सत्ताईस बट्टे दो, सत्ताईस बट्टे दो जेड बराबर इसको गुणा किया चौवन, ठीक है। अब घटाया, घटाने पे कितना आ जाएगा आपका, ये कट गया, ये भी कट गया, इसको 11 में से सत्ताईस बटे दो को घटाएंगे, घटाने पे कितना आ जाएगा आपका माइनस का पांच बट्टे दो जेड बराबर कितना आ जाएगा माइनस का पांच, माइनस से माइनस कट गया, पांच से पांच कट गया, तो जेड का मान कितना आ जाएगा, जेड का मान आ जाएगा यहाँ पे दो, तो दो आपका option, option number first will be correct answer. आपको दिया हुआ है दो ए प्लस दो ए माइनस तीन बी बराबर एक और पांच ए प्लस दो बी बराबर पचास, दो ए माइनस तीन बी बराबर एक, पांच ए माइन प्लस दो बी बराबर कितना है पचास। यहाँ पे समीकरण एक, समीकरण एक को क्या करेंगे हम दो से गुणा करेंगे और समीकरण दो को क्या करेंगे तीन से गुणा करेंगे, क्यों, ताकि विलोप, विलोपन विधि आपके लग जाए। तो दो से गुणा किया पहले समीकरण को तो चार ए माइनस छह बी बराबर दो, तीन से गुणा किया पंद्रह ए प्लस छह बी बराबर एक सौ तीस, एक सॉरी बराबर एक सौ पचास।
बराबर हो गया आपका 150। ठीक है, हमने क्या किया, समीकरण एक गुणा आपका दो, समीकरण दो गुणा आपका तीन, ये आपने मेथड एप्लीकेबल किया। अब यहाँ पे करने पे ये छह बी से छह बी कट गया, ये क्या आ गया उन्नीस का ए, उन्नीस ए बराबर एक सौ बावन, यहां से ए का मान आ गया एक सौ बावन बट्टे उन्नीस, कितना हो जाएगा, ए का मान आ जाएगा आठ। ए का मान आठ आने पे हम क्या करेंगे, समीकरण एक या समीकरण दो, दोनों में से कहीं पे भी रख देंगे, समीकरण एक से। ठीक है, यहां से क्या हो जाएगा दो इंटू ए अठारह सोलह, दो इंटू आठ कितना होता है सोलह माइनस तीन बी बराबर एक, तो क्या हो जाएगा माइनस का तीन बी बराबर माइनस का पंद्रह, तो बी का मान कितना आ गया पांच। अब ये क्या पूछ रहा है, A minus B, A minus B मतलब आठ माइनस पांच, आठ माइनस पांच कितना होता है तीन, तो तीन कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर चार आपका सही होगा। यहाँ पे बोल रहा है समीकरण निकायों को हल करो, समीकरण निकाय अलग अलग आपको दिए हुए हैं, उनको हल करना है। क्या दिया हुआ है चार इंटू दो की पावर एक्स माइनस एक, यहाँ पे घातांक का नियम लगा देंगे, क्या हो जाएगा दो की पावर एक्स बट्टे दो की पावर एक प्लस नौ इंटू तीन की पावर वाई बट्टे तीन की पावर एक बराबर सत्रह। ये कट गया तीन बार, ये कट गया दो बार, मतलब दो इंटू दो की पावर एक्स प्लस तीन इंटू तीन की पावर वाई बराबर कितना हो गया सत्रह। फिर क्या दिया हुआ है तीन इंटू दो की पावर एक्स माइनस दो इंटू तीन की पावर वाई बराबर छह। ये समीकरण एक है, ये समीकरण दो है, तो हम क्या करेंगे वापस एलिमिनेशन लगाएंगे, तो समीकरण एक, समीकरण एक गुणा दो, समीकरण दो गुणा तीन कर देते हैं। समीकरण एक को दो से गुणा किया, चार इंटू दो की पावर एक्स प्लस छह इंटू तीन की पावर वाई बराबर कितना हो गया आपका, बराबर हो जाएगा चौंतीस, तीन से गुणा करेंगे नौ इंटू दो की पावर एक्स माइनस छह इंटू तीन की पावर वाई बराबर अठारह। एलिमिनेट करेंगे तो ये आपका एलिमिनेट हो गया, ये क्या हो गया तेरह इंटू दो की पावर एक्स बराबर बावन। यहाँ पे क्या हो गया दो की पावर एक्स बराबर दो की पावर दो, यहां से एक्स का मान आ गया, एक्स का मान आ गया दो। फिर बात करते हैं y का मान निकालना है, तो x का मान कहीं पे भी पुट कर देंगे, तो कहीं पे पुट करने पे क्या हो जाएगा दो इंटू दो की पावर कितना हो जाएगा दो प्लस तीन इंटू तीन की पावर y बराबर कितना हो गया सत्रह। ठीक है, दो इंटू दो की पावर दो कितना होता है आठ, तो क्या करेंगे तीन इंटू तीन की पावर y बराबर सत्रह माइनस आठ कितना होता है नौ, तो तीन की पावर y बराबर कितना नौ बट्टे तीन कितना हो जाएगा तीन, तीन का मतलब तीन की पावर एक, तो y का मान कितना आ गया एक आ गया। अब पूछ क्या रहा है आपको x और y का मान, तो x और y का मान कितना आ गया दो कॉमा एक, तो first option will be correct answer. आपको बोल रहा है रूट तीन माइनस रूट दो बट्टे रूट तीन प्लस रूट दो, इसका क्या करना है वर्गमूल ज्ञात करना है। तो वर्गमूल ज्ञात करने के लिए हमें पता है क्या करते हैं हम, पहली बात तो यहाँ पे वर्गमूल ज्ञात, पहली बात तो हमें क्या करना है, यहाँ पे आपको अपरिमेय संख्या दी हुई है, हर आपका अपरिमेय है, तो अपरिमेय जो हम क्या करेंगे हरों का परिमेयकरण मेथड लगाएंगे, तो रूट तीन माइनस रूट दो बट्टे रूट तीन प्लस रूट दो गुणा क्या करेंगे परिमेयकरण करने के लिए रूट तीन माइनस रूट दो से करवा दी, रूट तीन माइनस रूट दो से, तो क्या हो गया रूट तीन माइनस रूट दो का होल स्क्वायर। अब इसका रूट निकालना है तो रूट निकालने के लिए क्या हो जाएगा रूट तीन माइनस रूट दो, तो option number second will be correct answer. ये कह रहा है जीरो पॉइंट चार दो को किससे गुणा करोगे कि आपका बयालीस हो जाएगा। जीरो पॉइंट चार दो को पॉइंट के बाद में कितने डिजिट है, दो डिजिट है, तो हमें किससे गुणा करवाना है सौ से गुणा करवाना है। ये क्या दे दिया सौ की पावर के, तो सौ की पावर क्या होनी चाहिए वन होनी चाहिए, तभी तो सौ बनेगा। तो क्या हो जाएगा option number third will be correct answer. ये बोल रहा है तीन की पावर x प्लस वाई बराबर इक्यासी और इक्यासी की पावर x माइनस वाई बराबर तीन, मतलब तीन की पावर x प्लस वाई बराबर तीन की पावर चार। यहां से हमारे पास एक समीकरण बन गई x प्लस वाई बराबर चार। हमने क्या किया घातों की तुलना कर दी। फिर क्या दिया हुआ है तीन इक्यासी, इक्यासी को क्या बोलेंगे तीन की पावर चार, तीन की पावर चार उसकी पावर क्या दी हुई है x माइनस वाई बराबर क्या दिया हुआ है तीन की पावर एक। यहां से समीकरण और आ गई चार एक्स माइनस चार वाई बराबर कितना हो गया एक। ठीक है, ये समीकरण एक है, समीकरण ये समीकरण एक है और ये समीकरण दो है, तो समीकरण एक को हम चार से गुणा कर देते हैं, समीकरण एक गुणा चार। ठीक है, तो क्या हो गया चार एक्स प्लस चार वाई बराबर सोलह। ठीक है, और दूसरी समीकरण क्या है चार एक्स माइनस चार वाई बराबर एक। दोनों समीकरण को जोड़ देते हैं, जोड़ने पे वाई से वाई कट गया, ये क्या हो गया आठ एक्स बराबर सत्रह, तो एक्स का मान क्या हो जाएगा सत्रह बट्टे आठ। एक्स का मान कितना आ रहा है सत्रह बट्टे आठ, तो सत्रह बट्टे आठ कोई ऑप्शन है क्या, option number third will be correct answer.
दस माइनस बीस, दस से बीस का वर्ग आकार, दस से बीस में कितनी संख्या आ सकती है, दस आ सकती है, तो वर्ग आकार कितना हो गया, दस हो गया। ये कह रहा है परास निकालना है, परास कितना दिया हुआ है तेईस, परास कितना दिया हुआ है तेईस। परास क्या होता है, अधिकतम मान माइनस न्यूनतम मान। तो हमें अधिकतम मान यहाँ पे, यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, अधिकतम मान हमें दिखाई दे रहा है पैंतीस, ठीक है, अधिकतम मान हमें पैंतीस दिखाई दे रहा है, तो पैंतीस में से जब x घटाएंगे तो हमारा तेईस आ जाएगा, तो माइनस एक्स बराबर कितना हो गया, तेईस माइनस पैंतीस, तो x का मान कितना आ गया बारह, तो बारह हो जाएगा। एक तो ये कंडीशन हो गई, दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है कि जैसे मान लो आपका ये x आपका न्यूनतम मान ना होके अधिकतम मान है, x आपका न्यूनतम मान ना होके अधिकतम मान है, तो हमें x अगर न्यूनतम नहीं है, x न्यूनतम नहीं है तो आपका न्यूनतम मान क्या हो गया चौदह, ठीक है, तो x क्या है अधिकतम है, x में से हमने चौदह को माइनस किया तो कितना आ गया तेईस, तो x का मान कितना आ जाएगा यहाँ पे सैंतीस आ जाएगा। अगर x का अधिकतम मान पूछता तो सैंतीस हो जाता, x का न्यूनतम मान पूछा है तो कितना हो गया बारह, तो बारह ऑप्शन क्या हो जाएगा सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको अधिकतम के लिए भी मैंने बताया हुआ है और न्यूनतम के लिए बताया है। ये आपके कंडीशन से कब, जब आपका x का मान क्या पूछे अधिकतम, ठीक है। अब यहाँ पे बोल रहे हैं क्या करो, दिए गए आंकड़ों का माध्य ज्ञात करना है। तो माध्य ज्ञात करने के लिए हमारे, हमारे पास एक ही सूत्र है, राशियों का योग बटे राशियों की संख्या। लेकिन जब हमें बारंबारता बंटन के अंदर आपको राशियां दे दे तब हम क्या करेंगे, सबसे पहले इन राशियों को, ये राशि है और ये बारंबारता मतलब ये राशि इतनी बार आई है, तो हम क्या करेंगे इन दोनों को गुणा कर देंगे। पंद्रह इंटू पांच कितना हो गया सेवेंटी फाइव, इन दोनों को गुणा कर दिया कितना हो गया एक सौ चालीस, इन दोनों को गुणा कर दिया कितना हो गया सेवेंटी फाइव, इन दोनों को गुणा कर दिया कितना हो गया एक सौ बीस, इन दोनों को गुणा कर दिया कितना हो गया आपका दो सौ अस्सी। सारों को प्लस कर लेते हैं, ये दोनों प्लस कर दिए कितने हो गए आपके चार सौ, इन दोनों को प्लस किया कितना हो गया एक सौ पचास, एक सौ पचास में एक सौ चालीस ऐड कर दिया कितना हो गया आपका दो सौ नब्बे, दो सौ नब्बे में चार सौ ऐड कर दिया कितना हो गया छह सौ नब्बे। इन राशियों को, इन बट्टे बारंबारता को जोड़ लेते हैं सारों को, कितना हो गया आठ और चार बारह, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह और सात बाईस, बाईस और पांच सत्ताईस, सत्ताईस हो गया। तीन के पाड़े से गया दो सौ तीस बट्टे आपका कितना हो गया नौ, तो नौ का भाग देते हैं, नौ का तेईस में भाग दिया कितना, कितनी बार गया दो बार, बच क्या गया पांच, पांच और जीरो पचास, नौ का पचास में पचा, पचास में भाग दिया पांच बार गया, बच क्या गया पांच, पांच कंटिन्यू चलता रहेगा, तो ये ऑप्शन हो जाएगा। तो यहाँ पे माध्य का जो सूत्र है, माध्य बराबर summation F X upon summation F, ये सूत्र लगता है और उससे हमारे माध्य का मान ज्ञात हो जाता है।
यहाँ पे दिया हुआ है इसका लस पूछ रहा है किसका, पहले बात करते हैं 18 और 45, 18 और 45 का लस क्या होता है 90, 90 हो गया। फिर बात करते हैं x, x की घात 3, यहाँ पे x की घात 5, बड़ी घात क्या है x की घात 5, तो x की घात 5 कौन से ऑप्शन में, थर्ड ऑप्शन में, तो थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। ये कह रहे हैं बारह सौ छियानवे बी की घात 4 का वर्गमूल, बी की घात 4 का वर्गमूल क्या होगा बी की घात 2, और बारह सौ छियानवे का वर्गमूल कितना होगा छत्तीस, छत्तीस बी की घात 2, तो option number fourth will be correct. यहाँ पे बोला इसका गुणनखंड बोलो, गुणनखंड बताओ, तो आपको क्या दिया हुआ है सत्ताईस ए की घात 2 माइनस नौ ए, दोनों से क्या हो जाएगा नौ ए कॉमन आ जाएगा, कितना हो जाएगा तीन ए माइनस एक। तो ये आपको ऑप्शन दिख रहा है, ये रहा option number second will be correct answer. आपको दिया हुआ है इक्यासी बी की घात 2 और ए की घात 4 बट्टे छत्तीस ए की घात एक्स की घात 2 और वाई की घात 6, ठीक है। यहाँ पे बात करते हैं, सबसे पहले 4 के टेबल से कट गया 9 बार, चार की सॉरी 9 की टेबल से कट गया, सॉरी सबसे पहले हमने क्या किया इन दोनों को हमने 9 की टेबल से कट कर दिया, 9 की टेबल से पहले कट कर देते हैं, 9 की टेबल से कट गया 4 बार और 9 की टेबल से कट गया 9 बार। अब 9 का वर्गमूल बात करते हैं, 9 का वर्गमूल कितना होता है 3 और 4 का वर्गमूल 2, बी की घात 2 का बी और ए की घात 4 का ए स्क्वायर, फिर x का x की घात 2 का x, y की घात 6 का y क्यूब। अब ये ऑप्शन कौन सा मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर आपका second will be correct answer. आपको दिया हुआ a square x square minus दो ए एक्स प्लस एक, यहाँ पे a square minus two a b plus b square का फॉर्मूला बन गया, क्या बनना है ए एक्स का whole square minus two into a x into one plus one का होल स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा ए एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर और इसका वर्गमूल करेंगे तो क्या आ जाएगा ए एक्स माइनस एक, तो ए एक्स माइनस एक आपका option number first will be correct answer. Okay, ये आपके पूरे मैथ्स का आपका सॉल्यूशन हो गया। Okay, thank you.
नमस्कार दोस्तों, आज हम CLC Tecno 24 के मैथ के पेपर का वीडियो सॉल्यूशन लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है। यदि किसी सांकेतिक भाषा में डिस्क्राइब को हम लोगों को कह रहा है F C J S D T F E, ये तो कह रहा है, तो कंसिडर को उसी कैसे लिखें? तो सबसे पहले इसे समझते हैं इसने कैसे लिखा है। E plus one plus one plus one plus one, ये प्लस वन, ये प्लस वन और ये भी प्लस वन, मतलब पूरा सीरीज प्लस वन में जा रहा है उल्टे से। तो आर से S F E J T O P D, हमें ऐसा ऑप्शन चाहिए। S F E J T O P D. Option number first is a right answer. Okay, next, A तथा बी भाई है, ए तथा बी क्या है, भाई है। सी ए का पिता है, सी क्या है, ए का पिता है, सी जो है वो ए का पिता। डी सी का पिता है, डी सी का पिता है, डी जो है वो सी का पिता। ई बी का पुत्र है, ई जो है वो बी का पुत्र है, ई बी का पुत्र। तो बताइए डी का ई से क्या संबंध है, तो बताइए डी का ई से क्या संबंध है। इसके ही पिता है तो पिता के पिता दादा, दादा के पिता पर दादा। Option number third is a right answer. Okay, next, एक परिवार में छह सदस्य ए बी सी डी ई तथा एफ। परिवार में दो विवाहित दंपति हैं। परिवार में सदस्य हैं वकील, अध्यापक, विक्रेता, इंजीनियर, लेखाकार और चिकित्सक। विक्रेता डी अध्यापक महिला से विवाहित है। तो सबसे पहले इस परिवार में हमारे पास दो विवाहित हैं और जो एक लैंग्वेज ये दी हुई है कि विक्रेता डी जो है वो किससे विवाहित है, अध्यापक महिला से, मतलब ये खुद प्लस होगा, मतलब मेल होगा, पुरुष सदस्य होगा, और ये किससे शादी कर रखी है इसने, अध्यापक महिला से कर रखी है, जो भी होगा वो महिला होगी। यहाँ चिकित्सक वकील से विवाहित है, जो चिकित्सक है हमारे पास, जो चिकित्सक चिक-, चिकित्सक जो है हमारे पास वो किससे विवाहित है, वकील से विवाहित है। क्लियर। लेखाकार एफ बी का पुत्र है, लेखाकार जो एफ है, लेखाकार एफ जो है वो बी का पुत्र है, लेखाकार एफ जो है वो बी का पुत्र है तथा ई का भाई है। ये किसका भाई है साथ में, ई का। वकील सी जो है, वकील जो सी है वो एक की पुत्र वधु है। अब दो ही हमारे पास विवाहित जोड़े हैं जिसमें एक ये रहा एक ये रहा, और ये पुत्र वधु है किसकी, एक ही, तो एक ही कंडीशन तो यही बनेगी ना। इसकी पुत्र वधु होने का मतलब है कि चिकित्सक इसका बेटा था, चिकित्सक इसका बेटा है, क्योंकि वकील सी, जो वकील सी है वो एक ही पुत्र वधु है, तो ये किससे शादी हो जाएगी, ये लो वकील और वो सी, वकील सी का जो रहेगा, वकील जो सी है हमारे पास वो एक ही पुत्र वधु है, वकील सी एक ही पुत्र वधु है, तो इसका माइनस तो ये प्लस हो जाएगा। Is that clear? ई अविवाहित इंजीनियर है, ई जो है वो एक इंजीनियर है और वो भी अविवाहित। ए एफ की दादी है, ए क्या है, एफ की दादी, तो वही बात है कि एफ फिर इधर ही इन्हीं में, क्योंकि फैमिली चार्ट बनाना है तो एफ यहां हो जाएगा और ये कौन बनेगा, एक लेखाकार, और ये किसका बच्चा होगा, बी का, तो बी तो इनमें कंडीशन में यही बनेगा। अब हमारे पास एक कंडीशन और है कि ई का ये भाई भी है और ई क्या है, एक इंजीनियर है, ऐसा ही तो हमें दिया हुआ है ना। अब देखते हैं क्या रहेगा।
ई का एफ से क्या संबंध है? ई का जेंडर क्लियर नहीं है तो या तो भाई है या बहन, तो भाई भी हो सकता है और बहन भी, तो option number fourth is a right answer. Okay next, एक घन की तीन स्थितियां नीचे दर्शाई हुई हैं, दो का विपरीत बताइए। हमें दो का विपरीत बताना है, तो दो का विपरीत बताना है, छह और तीन, छह और तीन दोनों में कॉमन है, तो दो का विपरीत कौन हो जाएगा? पांच। Option number second is a right answer. प्रश्न में चार अक्षर युग्म दिए गए, चार में से कोई तीन किसी प्रकार समान है, अंतः है उनका एक समूह बनता है, वह कौन सा है जो इस समूह में नहीं आता? कौवा, चमगादड़, तोता, कबूतर। चमगादड़ क्योंकि एक मैमल है। निम्नलिखित प्रश्न में कथन तथा उसके बाद निष्कर्ष दिए गए, आपको दिए गए कथनों को सत्य मानना है, भले ही सर्वज्ञात तथ्यों से भिन्न प्रतीत हो, तथा तय कीजिए कि दिए गए निष्कर्षों में से कौन सा तर्क संगत रूप से अनुसरण करता है, भले ही सर्वज्ञात तथ्य कुछ भी हो। तो मतलब ये न्याय निगम का क्वेश्चन है, तो सबसे पहले देख लेते हैं सभी टोकरियां जो हैं वो खंबे हैं। चलो मैं टोकरियां को टी से लिख दिया है मैंने, खंबे को खंबे लिख दिया। कुछ खंबे लैंप हैं, कुछ खंबे क्या हैं? लैंप हैं, और सभी लैंप क्या हैं? सड़कें हैं। Is that clear? अब हमारे पास दिया हुआ कुछ लैंप टोकरियां हैं, कुछ लैंप क्या है? टोकरियां। टोकरियां और लैंप में कोई रिलेशन नहीं है। कुछ सड़कें खंबे हैं, कुछ सड़कें क्या हैं? खंबे। तो खंबे तो जो सड़कें यहाँ हैं वो तो खंभों के अंदर ही था ना, तो ये सही है। कुछ लैंप खंबे, कुछ लैंप क्या हैं? खंबे। तो ऑप्शन नंबर सेकंड और third are true, second and third, second and third, option number third is a right. निम्नलिखित प्रश्न में मतलब वही वापस ये न्याय निगम का क्वेश्चन, सभी बकरियां जो हैं वो क्या है? तोते हैं, और सभी बकरियां कौवे हैं, कौवे हैं, सभी तोते कौवे हैं, सभी तोते कौवे नहीं है, सभी बकरियां कौवे हैं, सभी बकरियां कौवे, सभी बकरियां तो कौवे हैं ही ना, सभी बकरियां कौवे ही हैं, कुछ कौवे बकरियां हैं तो ये भी सही है, कुछ तोते, मतलब option number second third and fourth, second third and fourth, option number second is a right answer. Next, 21 लड़कियों की एक पंक्ति में जब मोनिका चार स्थान दाईं ओर खिसकाए जाए, जैसे मोनिका की रियल पोजीशन यहाँ ले लेते हैं, इसको चार स्थान दाईं ओर खिसका देता हूं मैं, वन टू थ्री फोर, मतलब मोनिका यहाँ आ गई, तो बाएं सिरे से वो बारहवें स्थान पे आ जाती है। बाएं सिरे से कौन से स्थान पे आ जाती है? बारहवें स्थान पे। तो पंक्ति के दाएं सिरे से उसके पहले की स्थिति क्या आती है, मतलब ये वाली स्थिति हमें दाएं से निकालनी है। तो ये बताओ बारहवीं है तो ये ग्यारहवीं होगी, ये दसवीं होगी, ये नौवीं होगी और ये आठवीं होगी। मतलब इधर से इसकी पहले आठवीं पोजीशन थी तो आठ तो इधर से थी, उधर से मैं राइट से इसकी आर कंसिडर कर लेता हूँ, minus one equals to twenty one, तो ये कितना होता है सात, तो ये हो जाएगा इक्कीस माइनस सात बराबर चौदह नंबर, मतलब फोर्टीन्थ नंबर उसका बन जाएगा दाएं साइड से पहले की स्थिति। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चों के पंक्ति में नीता का क्रम बाएं सिरे से, जो नीता है उसका बाएं सिरे से कौन से स्थान पे है, पंद्रहवें। यदि वह दाईं ओर चार स्थान आगे खिसक जाती है, दाईं ओर चार स्थान आगे किसका मतलब वन टू थ्री फोर, तो नीता यहाँ आ गई हमारे पास। तो दाएं सिरे के क्रम से वे आठवें क्रम पे आ जाती है, तो आठवें क्रम पे आ गई है। तो पंक्ति में कुल कितने हैं, यहां तक पंद्रह है, ये आठ है, तो फिफ्टीन प्लस एट तो ये हो गए, बीच में कितने हैं थ्री, तो ये कितने हो गए एट इलेवन, तो इलेवन और ये कितने हो गए twenty six. Option number second is a right answer. A B C D E एक बेंच पे बैठे हैं, उनमें से ए बी के बगल में बैठा है, ए जो है वो बी के बगल में बैठा है तथा सी डी के बगल में बैठा है, सी जो है वो डी के बगल में बैठा है, परंतु डी जो है वो ई के बगल में नहीं बैठा है क्योंकि ई बेंच के बाएं किनारे पर बैठा है। ई बेंच के बाएं किनारे बैठा दो, तो ई को बेंच के बाएं किनारे बैठा दिया तो वन, और टोटल कितने हैं ये वन फाइव है ना, तो टू थ्री फोर फाइव ये हो गए। सी का स्थान दाईं ओर से दूसरा है, दाईं ओर से मतलब सी यहां आएगा, तथा ए बी और ई, ए जो है बी और ई के दाईं तरफ बैठा है, जो ए है वो बी और ई के दाईं तरफ बैठा है, मतलब राइट साइड हो गई है, क्लियर। परंतु ए और सी साथ में बैठे हैं, ए और सी साथ में भी बैठे हैं। अब ए और सी साथ में बैठे हैं मतलब मैं अगर ए को इस साइड में बिठा देता हूं तो ए और सी तो साथ में हो गए हमारे पास, लेकिन अब ए और बी साथ में नहीं होंगे ना, तो ए तो इधर भी नहीं बैठेगा और सी और डी भी साथ में बैठेंगे, तो इधर पॉसिबिलिटी ले ली मैंने डी की, और इधर पॉसिबिलिटी डी की लेते यहाँ किसकी लेनी पड़ेगी ए की, और यहाँ लेने किसकी पड़ेगी बी की। पूरा कंडीशन सेट है। तब ए का स्थान, ए किस स्थान में बैठा है, तो ए किस स्थान में बैठा है सबसे पहले बी और सी के बीच में, ऑप्शन नंबर पहला सही है। आठ मित्र P Q R S T V W तथा वाई एक वर्गाकार मेज के गिर्द इस प्रकार बैठे हैं, उनमें से चार वर्ग के कोनों पे। तो सबसे पहले मैं यहां से एक वर्ग बना लेता हूं, उस वर्ग के चार कोनों पे बैठे हैं ये, ठीक है, जबकि चार प्रत्येक भुजाओं पे, तो ये लो चार प्रत्येक भुजाओं पे, जो चार कोनों पे बैठे हैं उनका मुंह केंद्र की ओर है, तो जो वर्ग के कोनों पे बैठे हैं उनका मुंह किधर है, केंद्र की ओर है, जबकि जो मध्य में बैठे हैं उनका मुंह किधर है, बाहर की ओर है हमारे पास, क्लियर। एस पी के दाएं तीसरे स्थान पे बैठ, सॉरी तीसरे स्थान पे बैठा है और पी का मुंह केंद्र की ओर है, तो पी का मुंह मैं केंद्र की ओर ले लेता हूं, इसके दाएं को तीसरे स्थान पे, तो इसका दाएं पहला दूसरा तीसरा, यहां कौन आ जाएगा एस। वाई पी या एस के बगल में नहीं बैठा, वाई जो है वो पी या एस के बगल में नहीं बैठा। टी आर के दाएं और तीसरे स्थान पर बैठा है, मतलब जो टी है वो आर के दाएं आर के दाएं तीसरे स्थान पे बैठा है। ये किसके स्थान पे बैठा है? आर, टी आर के दाएं तीसरे स्थान पे बैठा है। आर किसी भी भुजा के मध्य में नहीं बैठा, मतलब सीधी सीधी बात है ये कोने पे बैठा है, भुजा के मध्य में नहीं बैठा मतलब कोने पे बैठा है। अगर कोने की पॉसिबिलिटी मेरे पास यही तीन है। सबसे पहले अगर मैं यहां से कंडीशन लूं, आर वाई के बगल में भी नहीं बैठा, आर जो है वो वाई के बगल में नहीं बैठा, एक कंडीशन और आ गई हमारे पास। पी वाई वी के बीच में एक व्यक्ति बैठा है, पी और वी के बीच में एक व्यक्ति बैठा है, और क्यू वी का बगल में नहीं है, क्यू जो है वो वी के बगल में नहीं है, इतनी कंडीशन है। चलो अब इन्हें हम अरेंज करते हैं। अरेंज करने के लिए सबसे पहले हमें जो इंफॉर्मेशन दी हुई वाई वाली उसी को यूज करते हैं। तो इंफॉर्मेशन वाई के देखो, वाई यहां भी नहीं हो सकता, यहां भी नहीं हो सकता, यहां भी नहीं हो सकता, यहां भी नहीं, तो वाई की इन दो कंडीशन में अगर मैं वाई को यहां बैठा दूं तो आर इसके बगल में नहीं हो सकता, तो आर की ये कंडीशन भी कट गई और आर की ये कंडीशन भी कट गई, तो आर तो फिर यही हुआ ना। और अगर मैंने आर को यहां बैठाया तो आर के दाएं यहां कौन बैठा है, तब यहां वाई बैठा है, तभी आर की कंडीशन मैंने वहां कंसिडर की है। अब अगर मैंने आर को यहां और वाई को मैंने यहां लिया तो सबसे पहले आर के दाएं तीसरे स्थान पे टी बैठा, तो आर के दाएं पहला दूसरा तीसरे स्थान पे टी, तो ये कंडीशन वाई की नहीं हो सकती ना आर की। अब वाई की कंडीशन अगर मैं ये कंसिडर करता यहां से और फिर अगर मैं आर को यहां लेता तो यहां से फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो पहली बात तो पी और वी के बीच में एक व्यक्ति बैठा है, तो न तो वो ये हो सकता और न ये हो सकता है, इन दोनों में से एक सीट खाली रखनी थी, तो मतलब आर की कंडीशन ये भी नहीं होगी। अब आर की कंडीशन अगर मैं यहां लूं या फिर यहां लूं तो उसके लिए मुझे अगर मैं यहां लूं तो फिर मुझे वाई यहीं बिठाना पड़ेगा, जो कंडीशन नहीं बैठेगा, मतलब मैं वाई तो यहां ले लेता हूं और आर मैं यहां कंसिडर कर देता हूं। इसके अलावा जो पॉसिबिलिटीज हैं वो एक बार मैं हटा देता हूं भाई, मैंने जो कंसिडर करी है, नहीं क्या, जिससे कि आपके भी समझ में आ जाए। अब हम लोग आगे देखते हैं इसमें, तो सबसे पहले मैंने वाई यहां ले लिया। अब ये वाई यहां आ गया तो सीधी बात है वी यहीं आएगा क्योंकि पी और वी के बीच में एक एक व्यक्ति है। अब हमारे पास आर यहाँ है तो आर के दाएं तीसरे स्थान पे, तो आर के दाएं पहला दूसरा तीसरा, तो यहाँ कौन आ जाएगा मेरे पास टी, क्यू बगल में नहीं होगा तो क्यू यहाँ हो जाएगा, बच गया कौन हमारे पास भाई, पी आ गया, क्यू आ गया, आर आ गया, एस आ गया, डब्ल्यू बच गया, तो वो डब्ल्यू यहाँ आ जाएगा। क्वेश्चन हमें क्या पूछ रहे हैं वो देख लेते हैं। कंडीशन सब सेट हो गई है, वाई है पी और एस के बगल में नहीं बैठा, पी और एस के बगल में, टी आर के दाएं, आर के दाएं पहला दूसरा तीसरा है ही, आर कोने में नहीं, कोने में बैठा है, आर वाई के बगल में नहीं बैठा, आर वाई के बगल में नहीं, पी और वी के बीच में एक व्यक्ति है, वी क्यू के पास में नहीं है, वी है वो क्यू के पास में नहीं है। वाई के संबंध में निम्नलिखित कौन सा सत्य है, वाई के बगल में टी नहीं बैठा बल्कि बैठा है, ये तो सत्य नहीं है ये बात। वाई किसी भी एक भुजा पे, भुजा के मध्य में बैठा है, बल्कि वाई तो कोने में बैठा है, ये भी गलत है। आर वाई के बाएं और दूसरे स्थान पे, आर जो है वो वाई के बाएं और दूसरे, पहला और दूसरा, तो ये थर्ड ये सही है। पी तथा वी वाई के बगल में बैठे, पी तथा वी, पी तथा वी जो है, पी तथा वी वाई के बगल में नहीं, तो ये भी रॉन्ग, तो option number third is a right.
नेक्स्ट, ये उसी क्वेश्चन से है तो डायरेक्शन तो वहीं से उठा लेता हूं मैं, सॉल्यूशन तो वही। निम्नलिखित में से वी के बाईं ओर चौथे स्थान पे कौन है, मतलब हमें लाना है वी के बाईं ओर चौथे स्थान पे, तो वी ये रहा, तो वी का बायां पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, मतलब वही आंसर आएगा। तो option number first is a right. Okay, Janaki अपने घर से उत्तर की ओर दो किलोमीटर चली जाती है, वहां से वह दाईं ओर मुड़कर एक किलोमीटर चलती है, फिर वह दाईं ओर मुड़ती है और दो किलोमीटर चलती है। वह किस दिशा में जा रही है भाई? दक्षिण में जा रही है, ऑप्शन नंबर तीसरा। राकेश बीस मीटर पूर्व की ओर चलकर दस मीटर दक्षिण की ओर चलता है, उसके बाद पैंतीस मीटर वह पश्चिम की ओर, तो बीस ये हो गया, पंद्रह ये हो गया, तो बीस और पंद्रह के हिसाब से तोड़ लेता हूं मैं इसे। चलकर पांच मीटर उत्तर की ओर चलता है, तो ये पांच मीटर उत्तर की ओर चला, फिर वह पंद्रह मीटर पूर्व की ओर चला, तो पंद्रह मीटर पूर्व की ओर चला मतलब इस पॉइंट के जस्ट सामने आ गया। अब अंतिम बिंदु प्रारंभिक बिंदु से किस दिशा में है? प्रारंभिक बिंदु से किस दिशा में है, तो प्रारंभिक बिंदु से किस दिशा में है? दक्षिण में, ऑप्शन नंबर थर्ड। एक आदमी पूर्व की ओर पंद्रह किलोमीटर चलता है, फिर वह बाईं ओर मुड़ता है और पांच किलोमीटर चलता है, पुनः दाईं ओर मुड़कर वह पांच किलोमीटर चलता है। आरंभिक स्थान से अब वह कितनी दूरी वह किस दिशा में है? तो ये वाली सबसे पहले प्रारंभिक स्थान से वह प्रारंभिक स्थान से, तो सबसे पहले तो ये जो, जो हमारे पास दिशा रहेगी वो तो हो जाएगी उत्तर पूर्व, तो उत्तर पूर्व जैसा ऑप्शन ही नहीं है, तो हम लोग डायरेक्ट दे सकते हैं। दूसरी बात, अगर हम डिस्टेंस की बात करें तो ये वाला डिस्टेंस कैलकुलेट करना है, तो ये है पंद्रह और ये है पाँच बीस, ये पाँच बीस और ये वाला हमारे पास हो गया पाँच, तो ये चार सौ और ये पच्चीस, चार सौ पच्चीस का रूट हम लोगों के पास नहीं है, तो हम लोग option number fourth is a right. Okay, thank you.
Welcome students, मैं राकेश कुमावत, हम टेक्नो सॉल्यूशन कर रहे हैं फिजिक्स के लिए। क्वेश्चन नंबर है 41। वेग समय ग्राफ का क्षेत्रफल व्यक्त करता है। वेग समय ग्राफ हम बनाएंगे तो इसमें कोई भी ग्राफ अगर हम डिनोट करते हैं तो इसका एरिया निकालना पड़ रहा है। इसका मतलब हम करेंगे वेग गुणा समय, और वेग गुणा समय को कहा जाता है विस्थापन। तो अपना आंसर हो जाएगा कौन सा, सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक टावर से एक पत्थर को गिराया जाता है, 500 मीटर गिरने पर इसका वेग होगा। बिल्कुल सिंपल सा फॉर्मूला है, v is equal to root two G H. Two यहाँ लिखेंगे, g कितना ले लेते हैं 10, हाइट कितना दिया है 500। यदि इसको सोल्व करेंगे तो अपने पास आ जाएगा 100 मीटर पर सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे एक वेग समय ग्राफ दिया गया है, इसके लिए सीडी ग्राफ के लिए विस्थापन व त्वरण होगा। ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, इसमें दो पॉइंट हैं एक साथ पूछे हैं, विस्थापन और त्वरण। तो विस्थापन अभी हम जान रहे हैं कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ, वेग समय ग्राफ का क्षेत्रफल जो है वो क्या बताता है, विस्थापन को। तो इस एरिया सीडी के लिए यहाँ से यहाँ तक का हमें ये एरिया चाहिए, वन बाई टू इंटू यहाँ से यहाँ का गैप है कितना 8, और हाइट कितनी हो जाएगी इसके लिए 8, ये आ जाएगा 64/2, 32 मीटर। एक ऑप्शन हमारे पास है 32, 32 में अपने पास दो ऑप्शन आ रहे हैं, इसका मतलब सेकंड पार्ट हम निकाल लेते हैं। एक्सीलरेशन जो होता है, एक्सीलरेशन होता है del V upon del T, त्वरण। डेल वी के लिए लास्ट पॉइंट पे कितना हो रहा है 0, V two minus V one upon T two minus T one. V two हो जाएगा फाइनल कितना 0 माइनस वी वन है अपना इनिशियली 8 अपॉन टाइम लग रहा है कितना सेकंड है यहाँ से यहाँ तक का 8 सेकंड, कितना आ जाएगा माइनस वन। ये आपका आ गया मीटर पर सेकंड स्क्वायर। इसमें ऑप्शन मैच हो रहा है कौन सा, फोर्थ वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वस्तु का द्रव्यमान 4 किलोग्राम है जो मीटर पर सेकंड 4 मीटर पर सेकंड के वेग से गतिमान है, तो संवेग होगा, संवेग का फॉर्मूला बहुत ही सिंपल, एम वी सबको याद होगा। मास दे रखा है कितना 4, वेलोसिटी भी कितनी है 4, कितना आ जाएगा 16 K G into metre per second. Option अपने पास है कौन सा, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोलकीपर फुटबॉल के खेल में शॉट को पकड़ने के बाद, ये आपने क्वेश्चन पढ़ा तो है लेकिन कहाँ पढ़ा है, क्रिकेट में पढ़ा होगा। क्रिकेट, क्रिकेटर जो कैच करता है उसके लिए वो अपने हाथ पीछे लेके आता है, तो सेम क्वेश्चन वहां से आ रहा है। हमने सेकंड लॉ ऑफ मोशन यानी द्वितीय नियम पढ़ा है, वो होता है हमारे पास force del P upon del T, संवेग में परिवर्तन की दर, बल। वो बल कम लगाने के लिए क्या करेगा, समय को बढ़ा देता है। तो इसका मतलब है ये जो rate of change of momentum है, संवेग में परिवर्तन की दर, इसे वो कम कर रहा है। इसका ऑप्शन कौन सा हमें नजर आ रहा है, फोर्थ वाला ऑप्शन इसके लिए आसान है। एक 50 ग्राम द्रव्यमान की गेंद जो खुरदरे फर्श पर लुढ़क रही है, नेक्स्ट क्वेश्चन में आया दिया है, के लिए वेग समय ग्राफ दिया गया है फिर से, वेलोसिटी और टाइम ग्राफ। इसका मतलब एक्सीलरेशन निकाला जाता, जा सकता है। फोर्स होता है F is equal to M A, M होता है, एम लिख दिया हमने, इनटू एक्सीलरेशन यहां से निकालेंगे del V upon del T. Mass कितना दिया है 50 ग्राम, इनटू ग्राम को हमें यहाँ कन्वर्ट करना पड़ेगा किसमें, किलोग्राम में, तो 1000 से डिवाइड कर दिया। डेल वी फिर से जीरो यहाँ चेंज हो रहा है, लास्ट में जीरो आ रहा है, तो जीरो माइनस एट्टी अपॉन टाइम कितना लग रहा है इसमें यहाँ से यहाँ तक का 8 सेकेंड, तो ये आ जाएगा 50 इंटू माइनस में आ जाएगा 80 अपॉन 0 एंड 8, ये आ जाएगा 1 2 1 2, 8 से 8 कैंसिल हो गया, कितना आ जाएगा 0.5, लेकिन कैसा, नेगेटिव, तो नेगेटिव में आपका आंसर आ जाएगा कितना 0.5 न्यूटन। ऑप्शन कौन सा आ जाएगा, फर्स्ट वन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? एनोड बैटरी के धन टर्मिनल पर जुड़ा होता है, ये सिंपल आपको पता होगा। शुद्ध जल जो है वो बहुत कम चालक होता है, आयंस नहीं होते हैं। विद्युत अपघटन अशुद्ध धातुओं को शुद्ध करने में उपयोग होता है, बिल्कुल ये उपयोग होता है, लेकिन यहाँ दिया हुआ है आयन केवल धनावेश रखते हैं। ये आयन जो है वो कैसे भी हो सकते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव, तो इसका मतलब ये आपके लिए ऑप्शन रॉन्ग है जो आपके लिए सही का काम करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए चित्र में विद्युत अपघट्य एनोड और कैथोड क्रमशः होंगे। देखो ये क्या भरा हुआ है यहाँ, इलेक्ट्रोलाइट विद्युत अपघट्य भरा, भरा हुआ है। पॉजिटिव ए जो है वो क्या है, एनोड है, और जो कैथोड है वो कौन है, सी है। तो फर्स्ट सबसे पहले नाम किसका दिया है, विद्युत अपघट्य का। विद्युत अपघट्य कौन है, बी, बी। फिर सेकंड पे कौन सा है, एनोड। एनोड जो नाम है वो एनोड कौन सा है, ए, तो ए आ जाएगा ये वाला। सेकंड ऑप्शन आपके लिए सही हो जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन अपने को दिया है क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन दिया है। स्नेल्स लॉ आपने पढ़ा होगा, स्नेल का नियम, म्यू इज इक्वल टू होता है sine I upon sine R, अपवर्तनांक। यहाँ आई कितना दिया हुआ है, थर्टी डिग्री, अपने पास आ जाएगा साइन थर्टी अपॉन साइन फोर्टी फाइव, क्या आ जाएगा साइन थर्टी वन बाई टू, ये वैल्यू हमें याद होनी चाहिए। साइन फोर्टी फाइव की वन बाई रूट टू, ऊपर जाकर के रूट टू ऊपर चला जाएगा, अपॉन टू आ जाएगा, कैंसिल करोगे वन बाई रूट टू आपका ऑप्शन आ जाएगा, जो कौन सा है, सेकंड वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना लास्ट क्वेश्चन है, एक बच्चा जादुई दर्पण के सामने खड़ा है। ये आपने म्यूजियम वगैरह में आपने देखा होगा, ऐसी शेप हमें मिल जाती है, किसी दर्पण के आगे एक साथ खड़े होते हैं तो अलग अलग शेप्स हमें नजर आती हैं। तो एक बच्चा जादुई दर्पण के सामने खड़ा है, वह अपने सिर का प्रतिबिंब बड़ा, सिर का प्रतिबिंब है ऊपर वाला पार्ट है वो बड़ा दिख रहा है, बीच का जो शरीर का प्रतिबिंब है वो कैसा है, समान आकार का, और पैरों के लिए छोटा प्रतिबिंब बनता है। तो समान आकार का है, इसका मतलब बीच का जो दर्पण है वो कैसा होना चाहिए, समतल होना चाहिए। और अवतल जो दर्पण है उसमें बड़ा बन सकता है, लेकिन उत्तल दर्पण हमेशा कैसा बनाता है, छोटा प्रतिबिंब बनाता है। तो उत्तल लास्ट में जो पैर हैं उसके वो कैसे दिख रहे हैं, छोटे हैं, इसका मतलब लास्ट वाला कौन सा है, उत्तल, बीच में कौन है, समतल, और पहला कौन सा है, अवतल। तो अपना ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, थ्री। Okay, thank you.
नमस्कार साथियों, केमिस्ट्री का हम टेक्नो 2024 क्लास 9th का हम सॉल्यूशन स्टार्ट कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 51 आसान डेटाबेस क्वेश्चन है कि जल के बाष्पन की गुप्त ऊष्मा का मान पूछा गया है। बाष्पन की गुप्त ऊष्मा का मान एनसीईआरटी के डेटा के अकॉर्डिंग 22.5 into ten to the power five joule पर केजी, जो कि फिक्स डेटा है, मेमोराइज करने वाला क्वेश्चन है। नेक्स्ट, ठोस पिघलता है तो उसका तापमान, ठोस पिघलता है तो उसका तापमान। एक बात का विशेष ध्यान रखें, जब भी कोई भी पदार्थ अपनी फेज में चेंज करता है, अवस्था में परिवर्तन करता है, तो उस कंडीशन में उसका जो तापमान है वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा, नियत रहेगा, यानी कि आंसर बनेगा नियत रहेगा। याद रखिएगा कि जीरो केल्विन टेम्परेचर की आइस भी प्रेजेंट होती है, जीरो केल्विन टेम्परेचर का वाटर भी प्रेजेंट होता है। मतलब जब कोई भी पदार्थ हो, जब भी वो अपनी अवस्था में परिवर्तन करेगा तो उसका तापमान क्या रहेगा बेटा, नियत। क्या होता है जब एक सिलेंडर में नियत मात्रा में भरी हुई ऑक्सीजन गैस को नियत ताप पर संपीड़ित किया जाता है? ये लो सिलेंडर, इसमें भर दिया ऑक्सीजन, नियत ताप पर टेम्परेचर कांस्टेंट कर दिया, संपीड़ित कर रहे हैं मतलब दाव लगाया जा रहा है, तो क्या होगा? नंबर वन, सिलेंडर की दीवारों पर प्रति इकाई क्षेत्रफल पर ऑक्सीजन अणुओं की होने वाली टक्करों की संख्या बढ़ती है। देखो बेटा यहाँ पे बात कर रहे हैं गैस की। पहले ऑक्सीजन की गैस इतने बड़े सिलेंडर में भरी हुई थी, प्रेशर लगाया तो सीधी सी बात है बेटा, प्रेशर बढ़ाने से उसके वॉल्यूम में कमी आएगी, आयतन में कमी आएगी, आयतन में कमी आएगी, गैस के अणुओं में कमी थोड़ा ना आएगी, अणु तो बेटा वही रहेंगे, लेकिन वही अणु अब आपके कम आयतन में रहेंगे, कम आयतन में रहेंगे तो ये गैस के अणु क्या करेंगे बेटा, ज्यादा प्रेशर की वजह से कोई इधर भगेगा, कोई इधर भगेगा, कोई इधर भगेगा, इधर भगेगा, मतलब क्या होगा ओवरऑल? ओवरऑल हम कहेंगे गैस के अणु जो होंगे वो पात्र की दीवारों पर दाब को बढ़ाएंगे, और दाब कब लगता है गैस के अणुओं के द्वारा? जब वो आपस में टकराते हैं, यानी कि प्रेशर इंक्रीज करने से या संपीड़ित करने से टक्करों की संख्या क्या होती है बेटा, बढ़ती है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। ऑक्सीजन ओजोन में परिवर्तित हो जाती है, वाह जादू। देखो बेटा ये कह रहा है प्रेशर को बढ़ाने पर ऑक्सीजन ओजोन में कन्वर्ट हो जाए, पॉसिबल है क्या? नहीं, बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। ऑक्सीजन गैस के अणुओं की गतिज ऊर्जा बढ़ती है, नहीं, गतिज ऊर्जा तब बढ़ेगी जब हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे। क्वेश्चन में क्या बोला देखो, नियत ताप, तापमान तो नियत है, तो नियत तापमान की कंडीशन में गतिज ऊर्जा का मान भी नहीं बढ़ेगा। तो सही कौन सा बना? ओनली वन। ओनली वन कहां दे रखा है बेटा? फोर्थ ऑप्शन में दे रखा है। समांगी प्रकृति क्या होती है? समांगी प्रकृति कि बेटा होमोजीनस नेचर, समांगी प्रकृति का मतलब ये कि जिनकी बेटा भौतिक अवस्था बिल्कुल एक समान होनी चाहिए। बर्फ सॉलिड ही रहेगी, वायु गैस ही रहेगी। अब रही बात बेटा दोनों ऑप्शनों की, मिट्टी में आपके ठोस के और आपके ठोस के भी अलग अलग तरह के पार्टिकल हमको मिल सकते हैं, लकड़ी के अंदर भी अलग अलग तरह के पार्टिकल मिल सकते हैं, लेकिन बर्फ और वायु सेम है बेटा, समांगी प्रकृति के रहेंगे। तो फर्स्ट एंड फोर्थ ऑप्शन कहाँ दे रखा है? फर्स्ट और फोर्थ, ये रहा बेटा थर्ड ऑप्शन के अंदर। नेक्स्ट, अच्छा क्वेश्चन, 16 एम एल एसीटोन में कितनी मात्रा में जल मिलाया जाए कि विलयन की सांद्रता 48% हो जाए? क्या होती है सांद्रता? देखो बेटा, सांद्रता के लिए बेसिकली हम लोग लिखते हैं कि साहब आयतन के फॉर्मेट में दिया हुआ है तो विलेय का आयतन बटे विलयन का आयतन और इंटू करते हैं बेटा हंड्रेड से। सांद्रता क्वेश्चन में दे रखी है अड़तालीस प्रतिशत, विलेय का आयतन क्वेश्चन में गिवन है सोलह, बोला है कितना विलयन का आयतन हमको पता नहीं है कितना है बेटा यहाँ पे, तो हमने यहाँ पे वी मान लिया, इंटू कर दिया हंड्रेड, इधर से वी की वैल्यू निकाली तो वी की वैल्यू निकालेंगे तो कितना बनेगा देखो सिक्सटीन अपॉन फोर्टी एट और इंटू किया हंड्रेड, ये कैंसिल किया थ्री टाइम, तो ये बनेगा तैंतीस पॉइंट तैंतीस एम एल। क्या ये सही आंसर है? तो बोलेंगे साहब नहीं, ये तो गलत आंसर है, आंसर तो ये वाला है, ये तो नहीं है, तो क्वेश्चन भी यही नहीं है। क्वेश्चन में क्या पूछा है, कितनी मात्रा में जल मिलाया जाए। हमसे ये थोड़ा ना पूछा है कि विलयन का आयतन कितना होगा, हमसे ये मिला है कितनी मात्रा में जल मिलाया जाए। देखो ये जो टोटल आयतन है वो विलयन का आयतन है, हमसे पूछा जल कितना मिला है, सर विलेय कितना था कि सब सोलह एम एल, विलेय प्लस विलायक मिलेगा तो जाके नहीं विलयन बनता है, हाँ या ना। विलयन का पता लग गया, विलेय का पता लग गया, जल का पूछा गया है, तो बेटा टोटल आयतन में से टोटल आयतन कितना है तैंतीस पॉइंट तैंतीस, इसमें से माइनस कर दो सोलह एम एल एसीटोन को, तो क्या बच जाएगा हमारे पास केवल सत्रह पॉइंट तैंतीस एम एल। कहाँ पे है ये रहा थर्ड ऑप्शन के अंदर, करेक्ट। जब मिश्रण के दो द्रवों में क्वथनांक का अंतर हो, इंपॉर्टेंट लाइन, बॉइलिंग पॉइंट का डिफरेंस हो तो उन्हें किस विधि से पृथक करते हैं? याद रखिएगा डायरेक्ट क्वेश्चन है, आसवन डिस्टिलेशन मेथड यूज करते हैं यदि क्वथनांक का अंतर हो तो। आग को कैसे बुझा सकते हैं, सब जानते हैं, बच्चों का क्वेश्चन है। पानी डाल के, हाँ बुझ जाती है। अग्निशामक का प्रयोग करके, बिल्कुल सही है। मिट्टी डाल के, ये भी सही है। तो आंसर क्या आएगा बेटा, सभी सही है। लल्लू क्वेश्चन। अग्निशामक की तरह प्रयोग में नहीं आता, नहीं आते का मतलब क्या है कि ऐसा कौन सा पदार्थ है जो आग बुझाने का काम नहीं करता? क्या हम पानी से आग बुझा सकते हैं? बिल्कुल बुझा सकते हैं। क्या सीओ टू का प्रयोग कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं। क्या ऑक्सीजन का प्रयोग कर सकते हैं क्या आग बुझाने के लिए? तो हम नहीं, ऑक्सीजन तो आग को बढ़ाने का काम करती है, बुझाने का नहीं करती। तो ऑक्सीजन नहीं आएगी तो ऑप्शन बनेगा केवल थर्ड। तो केवल थर्ड क्या है बेटा, फोर्थ ऑप्शन में। नेक्स्ट, अच्छा क्वेश्चन, याद करने का क्वेश्चन है, डीजल चक्र में दहन होता है। याद रखिएगा दो तरह के चक्र होते हैं बेटा, petrol cycle, diesel cycle. Petrol cycle में नियत आयतन की बात करते हैं, लेकिन डीजल साइकिल में हम नियत दाब की बात करते हैं। याद रखने का क्वेश्चन है, डीजल चक्र में दहन किस पे होता है? तो ये कांस्टेंट प्रेशर पे होता है। अच्छा क्वेश्चन। एंड लास्ट क्वेश्चन, जीवाश्म ईंधन। जीवाश्म क्या होते हैं बेटा? जो पृथ्वी के अंदर काफी लंबे टाइम से दबे पड़े हों, जिनके अंदर जिनको हम ईंधन के रूप में काम लेते हो। क्या लकड़ी पृथ्वी में बहुत लंबे टाइम से दबी पड़ी है क्या? नहीं, दब गई लेकिन वो लकड़ी नहीं रही, अब वो क्या बन गया बेटा? वो कोयला बन गया, ठीक है ना। जानवरों का अपशिष्ट जैसे गोबर वगैरह, क्या गोबर को हम ईंधन की तरह या जीवाश्म ईंधन की तरह काम ले सकते हैं क्या? नहीं, जीवाश्म ईंधन की तरह केवल कौन सा काम आता है बेटा?
कोयला। जीवाश्म ईंधन का मतलब क्या? जो लंबे समय से पृथ्वी के नीचे दबा हुआ हो और जिसको हम ईंधन के फॉर्म में काम लेते हो, ऐसा मटेरियल कौन है यहाँ पे? कोयला। Thank you, best of luck.
हाँ जी नमस्कार, मैं Subodh Sharma CLC Sikar faculty of biology. ठीक है, हम लोग टेक्नो 24 का बायोलॉजी का जो सॉल्यूशन है वो करने जा रहे हैं यहाँ से। अभी नाइन्थ क्लास का अपन सॉल्यूशन कर रहे हैं। नाइन्थ क्लास के अंदर बायोलॉजी का सॉल्यूशन स्टार्ट करेंगे। तो 61 फर्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है उसका पहले अपन क्वेश्चन पढ़ते हैं, उसके अंदर ऑप्शन देखें। तो पहला क्वेश्चन है, गुणसूत्र बना हुआ होता है। गुणसूत्र को अपन क्या बोलते हैं? क्रोमोसोम्स बोलते हैं। इंग्लिश में क्रोमोसोम्स बोलते हैं, हिंदी में इसको गुणसूत्र बोलते हैं। तो क्रोम इसका इसमें ऑप्शन देखिए, पहला ऑप्शन है डीएनए, सेकंड है प्रोटीन, थर्ड है डीएनए और प्रोटीन, और फोर्थ है आरएनए। तो आपका जो क्रोमोसोम्स बनते हैं, जो गुणसूत्र बनते हैं, वो किससे बनते हैं? डीएनए और प्रोटीन से बनते हैं। ना ही अकेले डीएनए से, ना ही अकेले आरएनए से, ना ही प्रोटीन से। आपका डीएनए बनता किससे? डीएनए और प्रोटीन से बनेगा। गुणसूत्र किससे बनेगा? डीएनए और प्रोटीन से बनेगा। नेक्स्ट, कोशिका झिल्ली की लचीलेपन में किसकी उपस्थिति मुख्य होती है? देखो, कोशिका झिल्ली सेल मेम्ब्रेन की ये बात कर रहा है, तो सेल मेम्ब्रेन के अंदर प्रोटीन भी होता है और आपके लिपिड्स भी होते हैं, वसा भी होते हैं। तो इसके लचीलेपन, लचीलेपन की बात हो तो लचीलेपन के लिए जो जिम्मेदार होता है वो कौन सा होता है? आपका वसा होता है। तो इसका ऑप्शन हो गया ऑप्शन नंबर सेकंड। नेक्स्ट, निम्नलिखित स्तंभों का मिलान कीजिए। तो अपन को इसके अंदर मिलाने हैं, मिलान का मतलब है स्तंभ ए को बी के साथ क्या करना है, मिलाना। तो अपन पहला ऑप्शन देखो रॉबर्ट हुक। रॉबर्ट हुक जो थे उन्होंने कोशिका की खोज की थी। तो रॉबर्ट हुक आएगा कौन सा? कोशिका की खोज। पहले में कौन सा आ गया? चौथा आ गया। फिर शेल्डिन और स्वान ने सेल थ्योरी दी थी। कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? शेल्डिन स्वान ने। रॉबर्ट ब्राउन, रॉबर्ट ब्राउन ने न्यूक्लियस की खोज की थी। किसकी की थी? न्यूक्लियस को अपन क्या बोलते हैं? केंद्रक। क्या बोलते हैं? केंद्र की खोज की थी। और परकिंजे ने की थी जीव द्रव्य की खोज, को अपन बोलते हैं साइटोप्लाज्म बोलते हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो कौन सा है? Option number, option number second. Next, next है, एक अस्थि को दूसरी अस्थि से जोड़ने वाली उत्तक कहलाते हैं। अस्थि को बोलते हैं अपन बोन्स बोलते हैं। बोन्स टू बोन्स जो जोड़ते हैं उनको अपन क्या बोलते हैं? लिगामेंट्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लिगामेंट्स बोलते हैं। अगर बोन्स को मसल से जोड़ना होता तो अपन क्या बोलते हैं? टेंडन्स बोलते हैं। यहां पर अस्थि को अस्थि के साथ जोड़ रहे हैं तो इसका आंसर कौन सा हो गया? लिगामेंट्स हो गया। नेक्स्ट, हमारे शरीर में वसा संग्रहित उत्तक कहलाता है। कौन सा अपनी बॉडी के अंदर टिश्यू होते हैं, उत्तक होते हैं जो कि क्या करते हैं? फैट को स्टोर करते हैं। तो इनके लिए जो ऑप्शन आएगा इसमें चार ऑप्शन है, एरियोलर है, एडिपोज है, कार्टिलेज और पेशी है। इसका जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा? एडिपोज टिश्यूज। कौन से होते हैं? एडिपोज टिश्यूज, जिनको अपन बोलते हैं फैट कंटेनिंग टिश्यूज भी बोलते हैं। नेक्स्ट, किसकी उपस्थिति कोलेनकाइमा का लक्षण है? अपने पास में कोलेनकाइमा, कोलेनकाइमा क्या होते हैं? आपके सिंपल परमानेंट टिश्यूज होते हैं। इसका जो अपन पहले ऑप्शन है, दीर्घीय कोशिका जिनकी भित्ति पर सेलुलोज तथा पेक्टिन का जमाव होता है, समवयसी कोशिका जिनके किनारों पर सेलुलोज तथा पेक्टिन का जमाव होता है, दीर्घित कोशिका जिनके किनारे मोटे होते हैं, लास्ट है समवयसी कोशिका जिनके संपूर्ण भित्ति मोटे होते हैं। इसका सही जो आंसर होगा दीर्घित कोशिका, दीर्घित कोशिका जिनके किनारे मोटे होते हैं। नेक्स्ट, अग्नाशय ग्रंथि किसके नियमन के लिए उत्तरादायी? अग्नाशय ग्रंथि, अग्नाशय को अपन इंग्लिश में बोलते हैं पेनक्रियाज बोलते हैं, और पेनक्रियाज जो होती है, जो अग्नाशय होती है, वो ब्लड के अंदर किसका, ग्लूकोज का जो लेवल है उसको मेंटेन करती है। तो इसका जो सही आंसर है वो है रुधिर ग्लूकोज स्तर को हमेशा क्या करती है, नियमन करने का काम करती है अग्नाशय। नेक्स्ट, कोशिकाओं को उनके खाने के बारे, सॉरी किशोरों को उनके खाने के बारे में सावधान रखना चाहिए, क्योंकि किशोर मतलब होता है एडल्ट पर्सन। तो पहला ऑप्शन क्या है, उचित आहार से उनके दिमाग में सुधार आता है, उनके, उनके शरीर में तेजी से विकास होने के लिए उचित आहार की आवश्यकता होती है, किशोरों, किशोर को हर समय भूख लगती है, किशोर में स्वाद के लिए अधिक विकसित होते हैं। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा उनके शरीर, उनके शरीर में तेजी से विकास होने के लिए उचित आहार की आवश्यकता होती है। उचित आहार का मतलब बैलेंस डाइट की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट, परागकण, परागकण को इंगित करता है। परागण मतलब होता है बेटा पॉलिनेशन, और पॉलिनेशन के लिए क्या जरूरी है? पॉलिनेशन का, पॉलिनेशन के लिए जरूरी है कि परागकोश, परागकोश से वर्तिका का स्थानांतरण। इसका अंदर का परागकण का परागकोश से वर्तिका में स्थानांतरण। उस, इसका ऑप्शन कौन सा है? ऑप्शन नंबर सेकंड। फिर निम्नलिखित में से कौन से पादप हिस्से में पादप के लैंगिक जनन के, लैंगिक जनन के भाग हैं? लैंगिक जनन का मतलब होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, सेक्सुअल, और पादप का मतलब प्लांट के अंदर जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है उनके अंदर उसमें कौन कौन से जो ये पार्ट देख रहे हैं उनमें यूज आते हैं। जैसे कि फर्स्ट जो है वो पुष्प दे रखा आपका फ्लावर हो गया, सेकंड आपका बीज हो गया, थर्ड आपका फल हो गया, और लास्ट आपकी शाखा आ गई। शाखा किसी भी तरह से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर प्लांट की हेल्प नहीं करती। कौन कौन करेगा? पुष्प करेगा, फल करेंगे और आपके बीज करेंगे। तो इसका जो ऑप्शन है ऑप्शन नंबर हो गया आपका सेकंड। Okay, thank you.